हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 10th physics के chapter light reflection and refraction का एक न्यू टॉपिक, और वो न्यू टॉपिक है reflection of light. Previous session से हमने ये चैप्टर पढ़ना स्टार्ट किया था। इनफैक्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने इस चैप्टर के ओवरव्यू को देखने के बाद चैप्टर का जो पहला टॉपिक था हमने वो भी कवर कर लिया था। मतलब प्रीवियस लेक्चर में हमने बात करी थी light के ऊपर कि light एग्जैक्टली क्या चीज़ है, light के डुअल नेचर का मतलब क्या होता है, इन सारे ही पॉइंट्स के ऊपर हमने डिस्कशन कर लिया था अपने प्रीवियस सेशन में। तो अब ज़रूरत है अपने चैप्टर में थोड़ा सा और आगे बढ़ने की और एक नए कॉन्सेप्ट को समझने की, जो हम समझेंगे बिल्कुल आज ही के इस लेक्चर में। कहने का मतलब ये है कि आज के इस सेशन में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि light के रिफ्लेक्शन का मतलब क्या है और हमारी light एग्जैक्टली कैसे रिफ्लेक्ट करती है, हम इसके ऊपर भी बात करेंगे। सो आई होप कि आज के इस सेशन का जो टारगेट है वो आप सभी को समझ में आया होगा। अब एक काम करते हैं, अपने इसी टारगेट को अचीव करने के लिए आइए हम करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccess Pathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम ये डिटेल में जाकर के समझने की कोशिश करने वाले हैं कि भाई light का रिफ्लेक्शन एग्जैक्टली कैसे होता है। ओके, चलो आ जाओ, कहानी हम शुरू करते हैं आज के हमारे इस सेशन की और बात करते हैं light के रिफ्लेक्शन के ऊपर। अब देखो बेटा, ऐसा है, light के रिफ्लेक्शन को आज समझाने के लिए ना मैं तुम्हारे सामने बहुत ही ईजी लैंग्वेज का इस्तेमाल करूँगी, प्लस मैं आपको बहुत ही बेसिक बेसिक एग्जाम्पल्स दूंगी ताकि किसी तरीके से तुम्हें ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए और ये कॉन्सेप्ट हमेशा के लिए तुम्हारे दिमाग में जाकर के फिक्स हो जाए। तो एकदम आसान भाषा का आज मैं इस्तेमाल करूंगी और तुमको मैं बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल्स दूंगी ताकि तुम कॉन्सेप्ट के साथ रिलेट कर पाओ, क्योंकि जब अपन रिलेट कर पाते हैं ना बेटा, तभी अपन को चीज़ें याद रह पाती हैं, वरना तो क्या होता है सब सर के ऊपर से निकल जाता है। तो सर के ऊपर से नहीं निकलना चाहिए, दिमाग में जाकर के बेटा चीज़ें जो है ना वो फिक्स हो जानी चाहिए। आज का अपना टारगेट यही रहेगा, ठीक है। चलो अब सुनो, मान लो बेटा हमारे पास एक बॉल है, सिंपल सी मतलब बॉल है, प्लास्टिक वाली बॉल से भी काम चल जाएगा, ठीक है। मान लो मेरे पास एक प्लास्टिक वाली बॉल है और उस बॉल को मैं ऐसे नीचे की तरफ फेंकती हूँ, तो बताओ क्या होगा।
तो आप पूछोगे कि मैम, मतलब आप बोलोगे मुझसे कि मैम ये आपने कैसा मतलब सवाल पूछ लिया है, ये तो आपने बहुत ही मतलब ऐसे बच्चों वाला सवाल पूछ लिया है, एक बच्चा भी जो है इस सवाल का जवाब दे देगा कि अगर आप एक बॉल को नीचे की तरफ फेंकोगे तो क्या होगा। अरे बॉल नीचे ही तो जाएगी ना, ऐसा तो नहीं है कि बॉल को नीचे फेंका लेकिन फिर भी वो ऊपर उड़ रही है बिल्कुल ही पंछी बन करके, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो अगर मेरे पास एक प्लास्टिक वाली बॉल है और अगर उसको मैं ऐसे नीचे फेंकती हूँ तो क्या होगा, बॉल नीचे जाएगी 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 और जाकर के फ्लोर से, फर्श से टकरा जाएगी। मैम इसमें कौन सा you know rocket science लग रहा है, ये बात तो सबको पता है कि अगर आपने बॉल नीचे फेंकी है तो बॉल अल्टीमेटली नीचे जाएगी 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 और जाकर के फ्लोर से टकरा जाएगी, सही बात है। लेकिन मेरा सवाल ये है बेटा कि फ्लोर से टकराने के बाद क्या होगा। इतना तो मुझे भी पता है कि बॉल नीचे जाएगी और जाकर के फ्लोर से टकरा जाएगी, लेकिन टकराने के बाद क्या होगा, सवाल तो ये बनता है। क्या बॉल फ्लोर से टकराने के बाद फ्लोर में गड्ढा बना करके बैठ जाएगी क्या, कि एक तो मुझे इतने ऊपर से फेंका, अब मैं नीचे ही रहूंगी, अब मैं ऊपर नहीं आऊंगी, ऐसा होगा क्या? आप बोलोगे कि नहीं मैम, अगर आप एक सर्टेन हाइट से बॉल को नीचे फेंकोगे तो बॉल हंड्रेड परसेंट नीचे जाएगी, फ्लोर से टकराएगी और टकराने के बाद बॉल वापस से ऊपर आ जाएगी। बचपन में ना एक बड़ी छोटी सी बॉल आती थी, उसको शायद क्रेजी बॉल बोलते थे। वो बॉल बेटा लिटरली एकदम क्रेजी ही होती थी, एकदम पगलैती टाइप की जो है बॉल होती थी। उसको अगर आपने गलती से एक बार अपने हाथ से छोड़ दिया तो वो बॉल जो है पूरी बिल्डिंग का चक्कर काट के जो है किसी नाले में जाकर के गिर जाती थी। तुम्हें याद है कि नहीं याद है? एकदम छोटी सी आती थी, थोड़ी हैवी रहती थी, मतलब भारी रहती थी, उसको क्रेजी बॉल बोलते थे। मतलब कोई वो कुछ ज़्यादा ही you know bouncy type की होती थी कि एक बार तुमने अगर उसको गलती से हाथ से निकाल दिया, वो पूरी बिल्डिंग की बेटा दीवारों से जाकर के टकराएगी और किसी नाले में जाकर के तुम्हें पड़ी हुई मिलेगी, है ना। तो ऐसे कुछ होगा, मतलब ऐसा कुछ नहीं, अपन तो सिंपल एक भैया कौन खेले क्रेजी बॉल से, सिंपल अपन एक प्लास्टिक की बॉल लेते हैं, छोटी सी हल्की सी, उसको नीचे फेंकते हैं, बॉल टप्पा खा करके क्या होगा, वापस आ जाएगी। बॉल नीचे जाएगी, फ्लोर को हिट करेगी, फ्लोर पर जाकर के टकराएगी और टकराने के बाद वापस ऊपर आ जाएगी। हो सकता है कि वापस इतने ऊपर आ जाए कि मैं उसको कैच ही कर लूं, लेकिन हाँ बॉल हंड्रेड परसेंट बेटा टकराने के बाद वापस तो आएगी आएगी, ये कंफर्म है। मैं उसको कैच कर पाऊँ या ना कर पाऊँ वो अलग बात है, है ना, वो मैथ्स का सवाल बन जाएगा प्रोबेबिलिटी का, है ना, लेकिन हाँ बॉल ऊपर तो पक्के में आएगी टकरा करके। अब ये जो बेटा किस्सा हुआ ना बॉल के साथ, ऐसा ही किस्सा होता है light के साथ।
मैंने आपसे क्या कहा, आज के इस सेशन में आपको कुछ ऐसे बेसिक एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे जिनको आप लिटरली टॉपिक के साथ रिलेट कर पाओ, क्योंकि जब तक रिलेट नहीं करोगे ना, करोगे ना बेटा, चीज़ों को आप रटते रहोगे। रटने की ज़रूरत नहीं है, कितना रटोगे, बचपन से तो अब तक रटते ही आए होगे, आए हो ना। नाइन्थ तक तो चैप्टर के पीछे के जो क्वेश्चंस दिए रहते हैं फाइनल एग्जाम में वही आ जाते हैं, तो बस सवालों के जवाब रट लो और काम हो जाएगा। लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि अब आप आ गए हो class 10th में, और 10th में होते हैं बोर्ड एग्जाम्स। डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अलर्ट होने की ज़रूरत अब है। तो अब रटने से काम नहीं चलेगा बेटा, चीज़ों को समझना पड़ेगा, ठीक है। बॉल का जो किस्सा मैंने आपको अभी अभी सुनाया है, क्रेजी बॉल का नहीं ना कि वो पड़ी हुई है जाके नाले में, नहीं वो वाली नहीं, सिंपल जो अपनी प्लास्टिक की जो बॉल है ना, उसका जो आपको मैंने किस्सा सुनाया है, ऐसे ही किस्सा होता है बेटा हमारी light के साथ। मान लो कि अपनी light आ रही है, ट्रैवल कर रही है, कहाँ ट्रैवल, ट्रैवल कर रही है? सपोज अपनी जो light है बेटा वो एक मीडियम में ट्रैवल कर रही है। कौन सा मीडियम? तो, उम, चलो अपन ले लेते हैं अपनी ये सराउंडिंग एयर। बेटा अपनी जो आसपास की जो हवा होती है ना, एयर जो है, ये भी तो क्या है, एक मीडियम ही तो है। तो मान लो कि अपनी जो light है, है ना, वो इस एयर मीडियम में, अ, प्रपोगेट कर रही है, या बोल सकते हो कि ट्रैवल कर रही है। आसान शब्दों की अगर हम बात करें, अ, तो ये अपना सराउंडिंग एयर है बेटा, ये अपनी क्या है, एक मीडियम है, और इसी मीडियम में light जो है, देखो सपोज, सपोज ये क्या है, मेरी, मेरा ये जो हाथ आपको दिख रहा है, मान लो कि अभी के लिए क्या है, ये एक light है, ठीक है। तो ये सराउंडिंग एयर है, ये एक मीडियम है, और इस मीडियम में light देखो कुछ इस तरीके से प्रपोगेट कर रही है, चल रही है, चल रही है, चल रही है, मतलब कि light ट्रैवल कर रही है, कर रही है, कर रही है, कर रही है, कर रही है। अचानक से क्या हुआ, इसके रास्ते में, light के रास्ते में मतलब दूसरा मीडियम आ गया, दूसरा मीडियम आ गया। कौन सा दूसरा मीडियम, अभी अपन देख लेंगे, अभी के लिए बस इतना समझ लो कि हाँ, light एयर मीडियम में ट्रैवल कर रही थी, कर रही थी, कर रही थी, रास्ते में क्या हुआ, अचानक से, अ, एक दूसरा मीडियम आ गया। तो दूसरे मीडियम के सरफेस पे जाकर के बेटा light गिर गई। जैसे कि सपोज तुम फुल स्पीड के साथ जो है, अ, दौड़ रहे हो, अचानक से खड्डा आ जाए तो तुम क्या करोगे, अरे गिर नहीं जाओगे उसमें कि ओ my गॉड खड्डा आ गया। light के साथ भी कुछ ऐसे ही हुआ कि light अच्छा, अच्छे तरीके से एयर मीडियम में ट्रैवल कर रही थी, मस्त अपनी स्पीड के साथ ट्रैवल कर रही थी, कर रही थी, कर रही थी। अचानक से क्या हुआ, दूसरा मीडियम आ गया उसके रास्ते में, और दूसरे मीडियम के सरफेस पे जाकर के वो गिर गई। मतलब कि आप ये भी बोल सकते हो कि जो अपनी light है वो दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकरा गई।
बॉल जब टकराती है फ्लोर पर जाकर के तो क्या होता है? टकराने के बाद बॉल वापस से ऊपर आ जाती है ना, तो light के साथ भी यही होगा। एयर मीडियम में ट्रैवल करते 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 light के रास्ते में अचानक क्या हुआ, दूसरा मीडियम आ गया। मान लो ये क्या है, ये है दूसरे मीडियम का सरफेस। तो इस सरफेस पे जाकर के बेटा light गिर जाएगी, या आप ऐसा भी बोल सकते हो कि दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के light टकरा गई। ये दूसरे मीडियम का बेटा सरफेस है और ये light है, तो ये light ऐसे जाकर के उससे टकरा गई, और टकराने के बाद क्या हुआ, light ने बोला ओ my गॉड मैं तो गिर गई या मैं टकरा गई, अब मैं क्या करूंगी, अरे कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैं वापस से एयर मीडियम में आ जाऊंगी। इसका मतलब यह है कि light ने बेटा अपनी ट्रैवलिंग या अपने प्रोपोगेशन के दौरान अपना मीडियम चेंज नहीं किया। light इनिशियली कौन से मीडियम में ट्रैवल कर रही थी? तो आप बोलोगे कि मैम आपने कहा था कि एयर मीडियम है अपने आसपास, तो उसी में light ट्रैवल कर रही थी, सही बात है। रास्ते में क्या हुआ, दूसरे मीडियम का सरफेस, मतलब दूसरा मीडियम आ गया, तो उसके सरफेस पे जाकर के light गिर गई या उसके सरफेस से जाकर के light टकरा गई। टकराने के बाद क्या हुआ, टकराने के बाद बेटा क्या light ने अपना मीडियम चेंज कर दिया कि अह, मैं तो बोर हो गई हूँ इस एयर मीडियम में ट्रैवल करते करते, अब जिस दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के मैं टकराई हूँ उसी मीडियम में मैं चली जाऊंगी, ऐसा होगा क्या? नहीं, light टकराई सरफेस से और टकराने के बाद वापस, या वापस आप बोल सकते हो, हाँ वापस उसी मीडियम में, मतलब एयर वाले मीडियम में ही ट्रैवल करती रही। तो इसे हम बोलेंगे light का रिफ्लेक्शन। जब अपन बॉल को फेंकते हैं, बॉल जाकर के दीवार से टकराती है और टकराने के बाद जो वो वापस आ जाती है, ये जो बाउंस बैक होता है ना बेटा बॉल का, इसको अपन बोल सकते हैं बॉल का रिफ्लेक्शन। और जो मैंने आपको अभी अभी light के बारे में बताया वो है light का रिफ्लेक्शन, कि एक मीडियम में light ट्रैवल करती है, दूसरे मीडियम की जब वो सरफेस से जाकर के टकरा जाती है तो टकराने के बाद वो हार नहीं मानती कि ओ my गॉड मैं, मैं तो गिर गई, अब मैं क्या करूंगी। नहीं, गिरने के बाद वो उठती है, टकराने के बाद वो खड़ी होती है और दोबारा से सेम मीडियम में ट्रैवल करना कंटिन्यू रखती है, रुकेगी नहीं light. वो बोलेगी कोई बात नहीं, तो क्या हुआ अगर मैं दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के मैं टकरा गई, कोई बात नहीं, टकराने के बाद light सेम मीडियम में, जिस मीडियम में वो टकराने के पहले ट्रैवल कर रही थी ना, उसी मीडियम में वो अपनी ट्रैवलिंग या वो जो अपना उसका प्रोपोगेशन है वो कंटिन्यू रखती है।
यानी कि light भी बेटा टकराने के बाद वापस आ जाती है उसी मीडियम में। मैं वापस क्यों बोल रही हूँ? इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि टकराने के पहले, दूसरे मीडियम के सरफेस से टकराने के पहले light कहाँ थी? एयर में थी। और टकराने के बाद भी वो कहाँ बनी रही? एयर मीडियम में ही तो बनी रही ना। इसीलिए मैं वापस वर्ड का इस्तेमाल कर रही हूँ कि जब light किसी दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकराती है, टकराने के बाद जब वो वापस आ जाती है उसी मीडियम में, तो इसे, इस light के बाउंस बैक होने को अपन क्या बोलते हैं? light का रिफ्लेक्शन बोलते हैं। मैं ना इसको ड्रॉ करके बता देती हूँ तो आपको मेरी बात और अच्छे से समझ में आ जाएगी। ये देखो, ये है अपनी एयर, कहाँ है? दिख नहीं रही है, रुको मैं बना रही हूँ। हम्म, चलो ठीक है, ये, ये है अपनी एयर, ठीक है। और ये जो आपको व्हाइट कलर का दिख रहा है बेटा, यहाँ पर जो आपको लाइन दिख रही है ना, ये पता है क्या है? ये है दूसरे मीडियम का सरफेस। मान लो कि ये है आपका दूसरा मीडियम, ये है दूसरा मीडियम, ठीक है, और ये है दूसरे मीडियम का सरफेस। ये है एयर मीडियम नंबर वन, और ये है सपोज वाटर। बेटा पानी भी तो क्या है, एक तरह का मीडियम ही है। तो ये है एयर, ये है वाटर, ठीक है। तो light कहाँ से कहाँ आ रही थी? light बेसिकली वो तो सिंपल जो है एयर मीडियम में ट्रैवल कर रही थी। ये देखो कुछ इस तरीके से light एयर में ट्रैवल कर रही थी। तो ट्रैवलिंग के दौरान हुआ क्या, उसके रास्ते में दूसरे मीडियम का सरफेस आ गया, पानी वाले मीडियम का देखो सरफेस आ गया। तो हुआ क्या, वो जाकर के सरफेस पर गिर गई या सरफेस से जाकर के वो टकरा गई। टकराने के बाद क्या हुआ, वैसे तो अपन light को बोलते हैं कि light दोगुली है, लेकिन बेटा यहाँ पर देखो light ने अपना दोगलापन नहीं दिखाया। light ने बोला कि कोई बात नहीं, मैं जिस मीडियम में ट्रैवल कर रही थी ना, मैं टकराने के बाद सेम मीडियम में ट्रैवल करूंगी, मैं अपना मीडियम चेंज नहीं करूंगी। तो light बेटा टकराने के बाद वापस आ गई एयर वाले मीडियम में ही। ऐसे आ रही थी light, दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकरा गई, दूसरे मीडियम के सरफेस से जाके टकरा गई। टकराने के बाद उसने बोला कि मैं हार नहीं मानूंगी, मैं अब उसी मीडियम में अपना जो प्रपोगेशन है वो कंटिन्यू रखूंगी, मैं रुकूंगी नहीं। तो वैसे आई, टकराई और वापस ऐसे निकल भी ली। तो ये बेटा यहाँ पर जो light का बाउंस बैक हो रहा है ना, इसी को अपन बोलते हैं light का रिफ्लेक्शन।
ठीक है, अब देखो ऐसे तो अपन मतलब आ गया बोर्ड एग्जाम में कि डिफाइन reflection of light, तो अपन ऐसे तो बोल नहीं सकते वहां पर कि देखो light ऐसे आई, light ऐसे आई, एक मीडियम में ट्रैवल करके दूसरे मीडियम के सरफेस पे जाकर के गिर गई और गिरने के बाद उठ करके वापस उसी मीडियम में निकल गई, ऐसा तो अपन नहीं बोल सकते। प्रॉपर अपने पास वर्ड्स होने चाहिए ना डिफाइन करने के लिए light के reflection को। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अपन light के reflection को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, यहाँ पर देखो बेटा, Reflection of light is the phenomenon of bouncing back of light in the same medium. मेरी बात को बेटा प्लीज गौर से सुनना। जब भी तुम्हें light के reflection को डिफाइन करने के लिए बोला जाएगा, आपको अपनी डेफिनेशन में सेम मीडियम का इस्तेमाल करना होगा, इस वर्ड का इस्तेमाल आपको करना होगा, अदरवाइज आपका जो भी डेफिनेशन होगा ना बेटा वो उतना इफेक्टिव नहीं बनेगा। और अगर टीचर को आपका आंसर पढ़ते टाइम ये लगे कि यार ये तो इफेक्टिव नहीं है उतना, मतलब कीवर्ड्स जो है ना मिसिंग है, तो बेटा वहाँ पर आपके मार्क्स कट जाते हैं। भले ही आपका आंसर सही हो, लेकिन अगर उसमें कीवर्ड्स मिसिंग होंगे ना तो टीचर को अंदर से खुशी नहीं आएगी, अंदर से यू नो सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा और वो आपका आधा एक नंबर तो काट ही लेगा। तो ऐसी नौबत मत आने दो, प्रॉपर कीवर्ड्स लिखना अपने आंसर में मेंशन करना अभी से शुरू कर दो। So reflection of light is the phenomenon of bouncing back of light in the same medium on striking the surface of any object. किसी भी ऑब्जेक्ट के सरफेस से बेटा जब light टकरा करके वापस से सेम मीडियम में आ जाए, आई रिपीट, किसी भी ऑब्जेक्ट के सरफेस से टकरा करके जब light वापस से सेम मीडियम में आ जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं, light का reflection बोलते हैं। ठीक है, एक और तरीका हो सकता है कि when a ray of light approaches on a smooth polished surface and the light rays bounces back, yeah, sorry, and the light ray bounces back, it is called reflection of light. ये दो तरीके मैंने आपको दिखाए हैं light के reflection को डिफाइन करने के, जो तुम्हें पसंद आए तुम वो तरीका अपना सकते हो। या तो ये डेफिनेशन लिख दो या ये लिख दो। दूसरी डेफिनेशन में क्या बोला जा रहा है कि जब light रे किसी स्मूथ पॉलिश्ड सरफेस की तरफ यू नो अप्रोच करती है, टकरा जाती है और टकराने के बाद बाउंस बैक कर जाती है, तो उसे अपन बोलते हैं light का reflection. अब आप बोलोगे कि मैम ये स्मूथ पॉलिश्ड शाइनी सरफेस का मतलब क्या है? जैसे जैसे अपन इस सेशन में आगे बढ़ते जाएंगे बेटा, तो मैं ये स्मूथ पॉलिश्ड वर्ड यहाँ पर क्यों लिखे हुए हैं इस डेफिनेशन में, ये समझ में आ जाएगा। अभी घबराओ मत कि मैम बाप रे ये स्मूथ कहाँ से आ गया, ओ माय गॉड ये पॉलिश कहाँ से आ गया, सब समझ में आएगा, लेकिन आहिस्ते आहिस्ते से, आराम आराम से।
अभी के लिए तुमको ये समझ में आ गया कि light ऑलरेडी एक मीडियम में ट्रैवल कर रही थी, प्रोपोगेट कर रही थी। सपोज एयर मीडियम में वो चल रही थी, रास्ते में उसके दूसरा मीडियम आ गया तो उसके सरफेस से जाकर के light टकरा गई। टकराने के बाद क्या हुआ, टकराने से पहले जिस मीडियम में वो ट्रैवल कर रही थी, ठीक है, उसी मीडियम में वो अपनी ट्रैवलिंग या बोल सकते हो कि अपना प्रोपोगेशन कंटिन्यू रखती है। light बोलती है कि तो क्या हुआ, मैं टकरा गई, तो क्या हुआ, मैं टकरा गई, मैं तो टकराने के बाद भी उसी मीडियम में अपना प्रोपोगेशन जारी रखूंगी, मैं हार नहीं मानूंगी। तो ये जो दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकराना और टकरा करके वापस उसी मीडियम में आ जाना, बेटा ये जो बाउंस बैक होता है light का, इसी को अपन बोलते हैं light का Reflection. आ गया हो समझ में तो आगे बढ़े, ठीक है। अब देखो बेटा ऐसा है कि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Physics, यानी कि साइंस का एक हिस्सा। और साइंस का आप कोई भी हिस्सा उठा करके देख लो बेटा, सर्टेन लॉज को फॉलो करना पड़ता है। कोई भी चीज ऐवें ही नहीं हो जाती। कहने का मतलब ये है कि कोई भी चीज ऐवें ही नहीं हो जाती है। साइंस में अगर कोई भी कुछ भी चीज हो रही है तो उसके पीछे एक लॉजिक होता है, एक रीजन होता है एंड सेट ऑफ रूल्स होते हैं जिनको फॉलो करके ही वो प्रोसेस होती है। तो यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं, light का Reflection पढ़ रहे हैं। तो light का Reflection भी बेटा ऐवें ही नहीं हो जाएगा कि मन चाहे तो ऐसा, मन चाहे तो वैसा, नहीं। सर्टेन रूल्स होते हैं, सर्टेन क्या बेटा दो ही रूल्स होते हैं, लॉज होते हैं जिनको फॉलो करके ही light हमेशा रिफ्लेक्ट करेगी, भले ही Reflection का टाइप क्यों ना हो अलग-अलग। अब आप बोलोगे कि मैम Reflection के भी टाइप्स होते हैं क्या? हाँ, light के Reflection के दो टाइप्स होते हैं। एक होता है स्मूथ या उसको रेगुलर Reflection भी बोल सकते हो, और एक होता है Diffuse Reflection. आज उसके बारे में आपको मैं पढ़ाऊंगी। एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि अ, हम जो मैगजीन, मतलब मैगजीन मैं इसलिए बोल रही हूँ कि मैगजीन के जो पेजेस होते हैं वो बहुत चिकने होते हैं, बहुत स्मूथ होते हैं, ठीक है। तो अ, या अगर आप वाइट बोर्ड पर पढ़ रहे हो, मतलब वाइट बोर्ड पर आप सपोज ट्यूशन कोचिंग गए हो, ठीक है, वहाँ पर आपको जो आपके टीचर है वो वाइट बोर्ड पर पढ़ा रहे हैं, तो अचानक से ऐसा होता है कि बोर्ड पर सर ने कुछ लिखा लेकिन ये वाले स्पॉट पर बिल्कुल चमक सी दिख रही है, ग्लेयर मतलब टाइप का बन रहा है, और यहाँ पर सर ने जो भी लिखा होता है वो दिख नहीं रहा होता है। फिर अपन क्या करते हैं, ऐसे झाँक झाँक के देखते हैं कि ये वाले स्पॉट पर क्या लिखा हुआ है। ऐसा होता है कि नहीं होता? कभी अगर आपने नोटिस किया हो तो कि वाइट बोर्ड पर कुछ लिखा हुआ है और ये वाले एग्जैक्टली ये वाले रीजन पर अचानक सी एक चमक सी पड़ रही है और उस चमक के कारण यहाँ पर क्या दिख रहा है, अ, वो, अ, मतलब क्या लिखा हुआ है वो दिख नहीं रहा होता है।
ऐसे ही जब मैगजीन के जो पेजेस होते हैं वो बहुत स्मूथ होते हैं, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सपोज ऐसे लेट के पढ़ रहे होते हैं और मैगजीन ऐसे देख रहे होते हैं और मैगजीन के एक पर्टिकुलर पॉइंट पर अचानक सी एक चमक सी जो ना बनती है, ग्लेयर टाइप का बनता है, जिसके कारण वहाँ पर जो लिखा होता है वो मैगजीन पर वो हमें दिखता नहीं है। फिर हम क्या करते हैं, या तो पेज को थोड़ा सा ऐसे ऊपर नीचे करके देखते हैं कि भाई ये ग्लेयर जो है वो हटे और इस रीजन में क्या लिखा हुआ है वो हमें दिखाई दे। ऐसा होता है कि नहीं होता? वो होता है बेटा स्मूथ रिफ्लेक्शन के कारण। And thanks to diffuse reflection, आप अपने कमरे में घुसते हो बेटा, तुम्हारे कमरे में क्या क्या लगा होता है? तुम्हारे कमरे में तुम्हारा एक वार्डरोब होता है जहां पर तुम अपने कपड़े वगैरह रखते हो, बेड होता है, टेबल होती है, चेयर होती है, ठीक है, प्लेन मिरर लगा होता है जिसके सामने खड़े होकर के रोज सुबह तुम रेडी होते हो, है ना। तो ये बेसिक रूम में आप बोल सकते हो कि एलिमेंट्स होते हैं। जब तुम अपने कमरे में जाते हो बेटा, तो अगर मैं तुमसे पूछूं कि बताओ तो ऐसा कौन सा एलिमेंट है तुम्हारे रूम का जिसके सामने खड़े रह करके तुम्हें अपनी शक्ल नजर आती है, तो आप बोलोगे कि मैम जो आईना लगा होता है ना, आईना जो लगा होता है ना ड्रेसिंग टेबल में, सिर्फ उसी में हमें हमारी शक्ल दिखती है। अगर मैं तुमसे पूछूं कि बताओ तुम्हारे बेड पर, तुम्हारे मैट्रेस पर, तुम्हारे वार्डरोब पर, दीवारों पर, टेबल पर, चेयर पर तुम्हारी शक्ल तुम्हें देखने को मिलती है क्या, तो आप बोलोगे कि मैम दीवार पर, मतलब दीवार के सामने खड़े होकर के तो हमें अपनी शक्ल नहीं दिखती, जो मैट्रेस, जो गद्दा डाला हुआ है बेड पर, उसके ऊपर भी हमें अपनी शक्ल नहीं दिखती, जो दीवारें हैं, जो वार्डरोब है लकड़ी का बना हुआ, उसके सामने भी अगर हम खड़े हो जाएंगे तो उसमें हमें, हमें, हमें हमारी शक्ल नहीं दिखाई देगी। तो मैम ऐसा क्यों? प्लेन मिरर के सामने जाकर के खड़े होंगे तो शक्ल दिख जाएगी, वहीं दीवार के सामने जाके खड़े होंगे तो शक्ल नहीं दिखेगी। क्यों? Because of diffuse reflection. समझाऊंगी। हाँ, तो हम थे किस पॉइंट पर? हाँ, मैं आपको ये बता रही थी कि जब भी light का रिफ्लेक्शन होता है बेटा, तो सर्टेन लॉज होते हैं, दो लॉज होते हैं जिनको फॉलो करके ही light क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें वो नियम पढ़ने होंगे, तभी हम आगे की बात कर पाएंगे। आज अपन नियम पढ़ते हैं। अच्छा, नियम को पढ़ने के पहले कुछ टर्म्स हैं light के रिफ्लेक्शन को लेकर के, सबसे पहले मैं आपको वो बता देती हूँ, ठीक है। light रे के बारे में अपन पढ़ चुके हैं ना अपने प्रीवियस सेशन में। मान लो कि एक मतलब बहुत सारे फोटॉन्स हैं ना, बहुत, अपन तो light का जो पार्टिकल नेचर है बेटा, वही जो है मद्देनज़र रखते हुए बात कर रहे हैं इस चैप्टर में, ठीक है। तो मान लो कि बहुत सारे फोटॉन्स हैं और फोटॉन्स जो हैं वो एक लाइन में अरेंज हो गए हैं, तो वो जो एक लाइन बनी है फोटॉन्स की, उसको अपन क्या बोलेंगे, light रे बोलेंगे, ठीक है। तो मान लो कि ये क्या है, light रे है। और light रे में अपन ने देखा था कि हमेशा अपन क्या करते हैं, एक एरो बनाते हैं, है ना, एरो हेड टाइप का बनाते हैं। ऐसे ही नहीं कि बस सिंपल आपने जो है ना ये ये मैं बोल दूँ कि देखो ये भी क्या है, light रे है। क्या आप इसको light रे बोलोगे या यहाँ पर जो ये मैंने बनाई है आप इसको light रे बोलोगे? इसको आप light रे नहीं बोल सकती। तो सिंपल क्या है बेटा, लाइन है।
हमें light रे चाहिए है, लाइन नहीं चाहिए है, light रे चाहिए है। तो बकायदा मुझे यहाँ पर एरो बनाना पड़ेगा तब जा करके ये light रे बन पाएगी, अदरवाइज तो ये सिंपल क्या रहेगी, एक लाइन रहेगी। ठीक है, चलो यहाँ देखो, ये light रे आपको दिख रही है, हैं? अरे दिख रही कि नहीं दिख रही? ये light रे आपको दिख रही है, ये एयर वाले मीडियम में ट्रैवल कर रही थी और फिर क्या हुआ, दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकरा गई। तो बेटा वो light रे जो दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकरा जाती है या सरफेस के ऊपर जाकर के गिर जाती है, उस light रे को अपन स्पेसिफिकली क्या बोलते हैं, इंसिडेंट रे। मैंने क्या बोला बेटा, कुछ टर्म्स हैं जो आपको समझना होगा तब जाकर के हम आगे की बात कर पाएंगे। और अच्छा हाँ, अभी मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करवाऊंगी, ठीक है। तो ये देखो, ये आई क्या अपनी सुंदर सी प्यारी सी incident ray. What is incident ray? Incident ray बेटा कोई मतलब अनोखी रे नहीं होती है, light रे नहीं होती है, बस इंसिडेंट रे वो light रे होती है जो दूसरे मीडियम के सरफेस से जाकर के टकरा जाती है, या वो light रे जो दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर जाकर के गिरती है, इंसिडेंट होती है, उसको अपन बोल देते हैं इंसिडेंट रे। ठीक है, और सरफेस के जिस पॉइंट पे जाकर के इंसिडेंट रे गिरती है, मीडियम के सरफेस का वो वाला पॉइंट जिसके ऊपर जाकर के light ray, incident light ray गिर रही है, उस पॉइंट को अपन बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। ये दिख रहा है ये वाला पॉइंट, ये जो दूसरा मीडियम है बेटा, इसका ये जो सरफेस है, सरफेस पे आपको ये वाला पॉइंट दिख रहा है, इस पॉइंट पर क्या हो रहा है, अरे light रे आकर के गिर रही ना सरफेस पे, तो इस पॉइंट को अपन क्या बोलेंगे, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। इसको अपन बोलेंगे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। ठीक है, और फिर वो light रे जो टकरा करके वापस निकल जाती है उसी मीडियम में, है वो light रे जो मीडियम दूसरे मीडियम के सरफेस से टकरा करके अ, वापस जो है उसी मीडियम में निकल लेती है, इस light रे को अपन क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्टेड रे बोलेंगे। भाई रिफ्लेक्शन हुआ है ना, रिफ्लेक्शन हुआ है यहाँ पर, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्टेड रे। जैसे कि मान लो कि तुम्हारे अ, स्कूल में वो चल रहा था, इलेक्शन चल रहे थे स्कूल में कि नेक्स्ट जो है ईयर के लिए स्कूल का हेड बॉय या हेड गर्ल कौन बनेगी, उसके लिए जो है ऑडिशन चल रहे थे, इलेक्शन चल रहे थे। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, इलेक्शन हुआ और एक लड़का जो है सिलेक्ट हो गया अ, कि अब नेक्स्ट ईयर के लिए जो है ना ये हेड बॉय बनेगा। तो बेटा जैसे ही इलेक्शन हो गया, तो अब उस लड़के को सब लोग क्या बोलेंगे कि भाई ये क्या है, स्कूल का हेड बॉय है। जब तक कि उसका सिलेक्शन नहीं हुआ था, जब तक कि ऑडिशन नहीं हुए थे, तब तक सारे बच्चे एक समान थे ना। वो लड़का भी क्या था, वो लड़का भी तो नॉर्मल एक स्टूडेंट ही था ना। लेकिन जैसे ही इलेक्शन हुआ, सिलेक्शन हो गया, वो क्या अब कहलाया जाएगा, हेड बॉय कहलाया जाएगा, है कि नहीं। यहाँ पर भी वही हुआ कि यहाँ पर Reflection हो गया ना। तो अब Reflection के बाद, जैसे कि इलेक्शन के बाद जो लड़का चुना गया उसको अब सबने क्या नाम दिया, हेड बॉय। वैसे ही Reflection के बाद जो light रे वापस लौट रही है सेम मीडियम में, उसको अपन क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्टेड रे बोलेंगे। तो वो रे जो आकर के गिर, वो light रे जो आकर के गिरती है दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर, इंसिडेंट होती है, उसको अपन क्या बोलेंगे, इंसिडेंट रे। और Reflection के बाद जो light रे वापस उसी मीडियम में you know अपना बाउंस बैक कर रही है, उसको अपन क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्टेड रे बोलेंगे, ठीक है। और जिस पॉइंट पे आकर के आ, मतलब आ, मी, दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर जिस पॉइंट पे आकर के light रे गिरती है, ये इंसिडेंट रे गिरती है, उस पॉइंट को अपन क्या बोलेंगे, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। बेटा पॉइंट ऑफ इंसिडेंस का मतलब ही क्या है, दूसरे मीडियम के सरफेस का वो वाला पॉइंट जहां पर आकर के light रे आकर के गिरी है, ठीक है। तो incident ray, point of incidence and reflected ray. अब एक और बेटा यहाँ पर हमको जो है लाइन बनानी होगी जिसे हम बोलते हैं नॉर्मल। अब आप बोलोगे कि मैम ये नॉर्मल क्या चीज़ है, मतलब अगर ये नॉर्मल है तो बाकी के जो यहाँ पर हमने टर्म्स पढ़े हैं वो अब नॉर्मल हैं क्या? नहीं। नॉर्मल आप समझ लो कि एक ऐसी लाइन है जो बनती कहाँ है, जो बनती है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर, है ना। नॉर्मल एक ऐसी लाइन है जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे ही आकर के बनती है या गिरती है, बट उसका मेन आप बोल सकते हो कि सिग्निफिकेंस क्या होता है कि वो जो नॉर्मल होती है ना बेटा, वो दूसरे मीडियम के सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाती है। मैंने क्या बोला, यहां पर हम एक नॉर्मल भी ड्रॉ करेंगे, कहां, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर। व्हाट इज नॉर्मल? एक ऐसी लाइन जो मीडियम के, मतलब दूसरे मीडियम के सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए, उसे हम बोलेंगे नॉर्मल। तो देखो ये है अपना पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। और इसके ऊपर अब तुम देखना, आ जाओ भाई, कहाँ से आती है, हम्म कौन से कलर से बनाए, चलो इस कलर से बनाते हैं, बहुत पतली बन रही है। हम्म ये हो गई बेटा नॉर्मल, ठीक है। ये दिख रही है तुमको, एक ऐसी लाइन कहाँ बनाई है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे ही बनाई है, जो सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए, परपेंडिकुलर टू दी सरफेस। एक ऐसी लाइन पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर जो दूसरे मीडियम के सरफेस से कैसी हो, परपेंडिकुलर में हो, मतलब कि दूसरे मीडियम के सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए बेटा, उस लाइन को अपन क्या बोलते हैं, on the point of incidence normal बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? नॉर्मल। तो ये तीन या चार टर्म्स तुम्हें समझ में आ गए हैं, incident ray, point of incidence, reflected ray and normal. एक बार फिर से सुन लो शॉर्ट में फटाफट से। वो light रे जो दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर आकर के गिरती है या टकराती है एक सर्टेन पॉइंट पर, उस light रे को अपन बोलते हैं इंसिडेंट रे। और इंसिडेंट रे दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर जिस पॉइंट पे जाकर के गिरती है उसको अपन बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। फिर होता है रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन के बाद जो light रे वापस उसी मीडियम में जो लौट जाती है उसे अपन बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। और पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर जो अपन लाइन ड्रॉ करते हैं जो दूसरे मीडियम के सरफेस के साथ क्या करती है, 90 डिग्री का एंगल बनाती है, उसे अपन बोलते हैं नॉर्मल। क्या बोलते हैं बच्चों? नॉर्मल बोलते हैं। ठीक है, अब इतना तुम्हें समझ में आ गया तो अब फटाफट से दो टर्म्स और है वो और सीख लो। Angle of incidence and angle of reflection. What is angle of incidence? कुछ नहीं, अरे इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का जो एंगल होता है ना उसको अपन बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। जैसे कि ये देखो, ये है इंसिडेंट रे, दिख रही सबको कि नहीं दिख रही है? और ये क्या है? नॉर्मल। तो नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल, ये इसको अपन बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। बेटा कृपा करके ये सीखो कि एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल। कुछ बुद्धिमान व्यक्ति पता है क्या करते हैं, इसको मानते हैं कि ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस। बेटा ये एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं है, ये तो इंसिडेंट रे और मीडियम के सरफेस के बीच का एंगल है। बेटा ये क्या है, ये व्हाइट कलर का क्या है, ये दूसरे मीडियम का सरफेस है ना, तो ये जो सरफेस और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल हो गया है, इसे एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं कहते हैं। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? मैं अच्छा मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये कोई एंगल नहीं हो सकता, ऑफकोर्स ये भी कोई एंगल होगा बेटा, लेकिन ये एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं है। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल। आप बोलोगे कि मैम इंसिडेंट रे को आपने ड्रॉ करा वो समझ में आया, भाई जो रे आकर के गिर रही है दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर है, उसका तो अलग से नाम होना चाहिए, और रिफ्लेक्शन के बाद जो रे निकल रही है सेम मीडियम में वापस लौट रही है उसका भी जो ना नामकरण होना चाहिए। तो incident ray, reflected ray, point of incidence, ये सब हमने क्यों जो है ना यहाँ पर मेंशन कर रहे हैं, क्यों हम पढ़ रहे हैं, वो समझ में आती है बात। लेकिन मैम आपने ये फालतू में नॉर्मल क्यों ड्रॉ करके रखी है? क्योंकि बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस बनना जरूरी है, और एंगल ऑफ इंसिडेंस तभी बनता है जब यहाँ पर नॉर्मल पाई जाए, क्योंकि एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल। आई बात समझ में? ये है नॉर्मल और ये है इंसिडेंट रे, तो इनके बीच का जो एंगल है बेटा वो कहलाता है एंगल ऑफ इंसिडेंस। सिमिलरली एक होता है एंगल ऑफ Reflection. हाँ, angle of reflection. What is angle of reflection? तो आप बोल सकते हो कि भाई रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का जो एंगल होता है, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का जो एंगल होता है उसको अपन बोलते हैं एंगल ऑफ Reflection. डिनोट कैसे करते हैं? ऐसे करते हैं, समझे? तो ये दो एंगल्स आपको पता होने चाहिए। What is angle of incidence? Between angle between incident ray and normal, and what is angle of reflection? Angle between normal and reflected ray. कुछ बुद्धिमान व्यक्ति पता है क्या करते हैं, इसको बोलते हैं एंगल ऑफ Reflection कि देखो मैम एंगल ऑफ Reflection सवाल में 30 डिग्री दिया है। अरे नमूनो, ये एंगल ऑफ Reflection नहीं है, ये तो मीडियम का सरफेस और रिफ्लेक्टेड रे के बीच का एंगल है। हाँ ये होगा कोई सा एंगल, लेकिन इसको हम एंगल ऑफ Reflection नहीं बोलेंगे। एंगल ऑफ Reflection हमेशा क्या, हमेशा क्या होता है? नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच का एंगल। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? इंसिडेंट रे एंड नॉर्मल के बीच का एंगल। आई बात समझ में? तो ये सारे टर्म्स तुमको क्लियर हो गए हैं। आ जाओ अब थोड़े से अपन लॉज की बात कर लेते हैं। लॉज, पहला लॉ क्या बोलता है? पहला लॉ ऑफ Reflection कि angle of incidence and angle of reflection हमेशा बराबर बराबर होंगे। Angle of incidence and angle of reflection हमेशा बराबर बराबर होंगे। आप बोलोगे कि मैम इस, अ, स्टेटमेंट से आपका क्या मतलब है, इस लॉ से आपका क्या मतलब है, तो यहाँ पर आपके सामने मैं कुछ एग्जाम्पल रख रही हूँ, उन एग्जाम्पल्स को थोड़ा सा आप ध्यान से देखना, ठीक है। मान लो कि ये पहला केस है, ठीक है, ये है पहला केस, इंसिडेंट रे आई, ठीक है, दूसरे मीडियम के सरफेस को आकर के उसने स्ट्राइक करा है, जिस पॉइंट पे आकर के गिरी उसको अपन ने बोला पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, और यहाँ पर हमने क्या करी, एक नॉर्मल ड्रॉ कर दी है। गिरने के बाद, टकराने के बाद क्या होगा बेटा, रिफ्लेक्टेड रे ऐसे निकल जाएगी, ठीक है, लाइक दिस। तो ये वाले केस में हुआ क्या, ये वाले केस में हुआ ये है कि, अ, एंगल ऑफ इंसिडेंस जो बना है, एंगल ऑफ इंसिडेंस का मतलब क्या है बेटा, वही इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल, ठीक है। यहाँ पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है वो कितना बना है, वो यहाँ पर देखो मैं इसे साइड में लिख देती हूँ, वो यहाँ पर बना है एंगल ऑफ इंसिडेंस 30 डिग्री का। यानी कि आप ऐसा भी बोल सकते हो कि इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया है कितना बनाया है, 30 डिग्री का बनाया है। तो रिफ्लेक्टेड रे बोलेगी कि ओ माय गॉड, अगर इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ 30 डिग्री का एंगल बना सकती है तो मैं भी नॉर्मल के साथ 30 डिग्री का एंगल बना सकती हूँ। मतलब कि अब जो एंगल ऑफ Reflection बनेगा बेटा, जो एंगल ऑफ Reflection बनेगा वो भी कितने का बनेगा, 30 डिग्री का ही बनेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसा बोलता है नियम। मैंने क्या कहा था, light रिफ्लेक्ट करेगी लेकिन सर्टेन लॉज को फॉलो करके करेगी। तो ये देखो ये वही लॉ है, पहला लॉ कि angle of incidence and angle of reflection हमेशा बराबर बराबर होते हैं। यदि इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ 30 डिग्री का एंगल बनाती है तो रिफ्लेक्टेड रे भी नॉर्मल के साथ 30 डिग्री का ही एंगल बनाएगी, मतलब कि एंगल ऑफ इंसिडेंस 30 डिग्री है तो एंगल ऑफ Reflection भी 30 डिग्री ही होगा। ये नियम है और आप इसे चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। चलो दूसरा केस अपन लेते हैं। इस बार इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया है वो बनाया है 60 डिग्री का। 60 डिग्री का यहाँ पर क्या बना है, एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है। तो रिफ्लेक्टेड रे क्या बोलेगी, रिफ्लेक्टेड रे बोलेगी कि ओ अगर इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ 60 डिग्री का एंगल बनाती है तो मैं भी नॉर्मल के साथ 60 डिग्री का ही एंगल बनाऊंगी, यानी कि बेटा यहाँ पर एंगल ऑफ Reflection भी कितना बनेगा, 60 डिग्री का। तीसरा केस देख लेते हैं कि मान लो इस बार इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ, इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ बनाया है आ, कितना बोल लें, चलो फिफ्टी फाइव डिग्री का एंगल, यानी कि अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है 55 डिग्री, तो एंगल ऑफ Reflection भी कितना बनेगा बेटा, 55 डिग्री ही बनेगा। जो करेगी इंसिडेंट रे रिफ्लेक्टेड रे उसी को फॉलो करेगी। रिफ्लेक्टेड रे बोलेगी कि ओहो इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ 55 डिग्री का एंगल बनाया ना, तो मैं भी नॉर्मल के साथ 55 डिग्री का ही एंगल बनाऊंगी, ठीक है। चौथा केस वैसे तो ज़रूरत नहीं है, पर चलो तुम्हारी खुशी के लिए मैं यहाँ पर मैं बता ही देती हूँ। इस बार इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया है, मतलब कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है वो बना है 35 डिग्री का। तो गेस करो एंगल ऑफ Reflection भी कितना बनेगा, 35 डिग्री का ही बनेगा बच्चों, ठीक है। चलो तो ये पहला नियम तुमको समझ में आ गया कि angle of incidence is always equals to angle of reflection, ठीक है। चलो अच्छा एक चीज और बेटा, जब भी तुम इस तरीके से Reflection वगैरह यू नो बताओगे तो please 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 incident ray जब बनाओगे ना तो उसका एरो आना चाहिए जो तुम बनाओ, मतलब रे जब भी अपन ड्रॉ करते हो, चाहे वो इंसिडेंट रे हो चाहे वो आ, कोई सी भी रे क्यों ना हो, जब भी अपन रे ड्रॉ करते हैं तो एरो तो बनाएंगे ही बनाएंगे, ठीक है। लेकिन जब अपन इंसिडेंट रे ड्रॉ करते हैं तो उसका एरो कहाँ आएगा, उसका एरो आएगा नीचे की तरफ, मतलब टुवर्ड्स द दूसरे मीडियम का सरफेस, और रिफ्लेक्टेड रे का एरो कहाँ आएगा, ऊपर की तरफ। और एरो बनाना बहुत जरूरी है। तुम सोचो कि बस हमने तो ये बना दिया इंसिडेंट रे नॉर्मल और पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ये बन गई हमारा डायग्राम, नहीं, ये तो तुम्हारी, मैंने क्या बोला था, जब तक कि आप किसी लाइन में एरो नहीं बनाओगे वो light रे नहीं कहलाएगी। यहाँ पर तुमने एरो तो बनाई नहीं है, यहाँ पर तुमने एरो तो बनाई नहीं है, तो ये तो सिंपल लाइन होगी ना, ये light रे कहाँ हुई। Light रे बनाने के लिए एरो बनाना कंपलसरी है। इंसिडेंट रे का एरो कहाँ आएगा, नीचे की तरफ, और रिफ्लेक्टेड रे का कहाँ आएगा, ऊपर की तरफ।
आई बात समझ में? ये नहीं कर देना कि दोनों का एरो कहाँ जा रहा है, नीचे नीचे जा रहा है, ये दोनों का एरो कहाँ जा रहा है, ऊपर ऊपर जा रहा है, ये गड़बड़ नहीं करना है। तुम तो बस इतना ध्यान रखो ना कि लाइट रे जा, जहाँ जा रही है वहीं की तरफ क्या करना है, तुमको एरो बनाना है। यहाँ पर जो इंसिडेंट रे है बेटा वो सरफेस की तरफ आ रही है, है ना, यहाँ पर जो इंसिडेंट रे है वो सरफेस की तरफ आ रही है, तो एरो कहाँ आएगा, सरफेस की तरफ। यहाँ से जो रिफ्लेक्टेड रे है वो सरफेस से दूर जा रही है, तो एरो कहाँ आएगा, सरफेस से दूर की तरफ। ठीक है, चलो अब अपन बात करते हैं सेकेंड लॉ की। सेकेंड लॉ क्या बोलता है, incident ray, normal and reflected ray all lie on the same plane. अब ये सेम प्लेन का मतलब क्या है, देखो आ, ये कॉपी से समझा देती हूँ क्या लिखा है इस पे, कुछ नहीं लिखा। चलो देखो बेटा, मान लो कि मतलब अलग अलग प्लेन होते हैं ना, तो मान लो कि ये एक प्लेन है, है ना, सपोज ये वाई प्लेन है या ये एक प्लेन है, और ये भी तुमको, ये किताब तुमको दिख रही कि नहीं दिख रही है, है ना, इस किताब के तुमको दो प्लेन दिख रहे होंगे, एक ये वाला प्लेन और एक ये वाला प्लेन। तो मान लो यदि इस वाले प्लेन के ऊपर रिफ्लेक्शन हो रहा है तो इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे तीनों की तीनों इन्हीं प्लेन, इसी प्लेन के ऊपर लाई करेंगी। मतलब ऐसा नहीं होगा कि अगर इंसिडेंट रे यहाँ आ गई है, नॉर्मल यहाँ आ गई है, तो रिफ्लेक्टेड रे ये वाले प्लेन पर आ जाए, या इंसिडेंट रे खाली यहाँ पर है, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे कहाँ है, इस वाले प्लेन पर है। प्लेन नहीं बदलेगा, प्लेन नहीं बदलेगा, प्लेन तो सेम ही रहेगा। मान लो कि अब ये वाला जो प्लेन है बेटा, ये वाला जो प्लेन है ना, यहाँ पर हो रहा है रिफ्लेक्शन, तो incident ray, normal and reflected ray तीनों की तीनों यही लाई करेंगी। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ इंसिडेंट रे यहाँ है, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे यहाँ आ गई है, या रिफ्लेक्टेड रे यहाँ आ गई है और नॉर्मल और इंसिडेंट रे यहाँ है, ऐसा नहीं होगा। तीनों की तीनों यहाँ पर जो हमने ड्रॉ करी incident ray, normal and reflected ray, बेटा ये हमेशा सेम प्लेन पर लाई करेंगी, सेम प्लेन पर लाई करेंगी। कि मान लो अगर ये वाला प्लेन है तो तीनों की तीनों कहाँ पाई जाएंगी, इसी प्लेन के ऊपर। अगर ये वाला प्लेन है तो तीनों की तीनों कहाँ पाई जाएंगी, इसी प्लेन के ऊपर। प्लेन नहीं बदलेगा। ओके चलो, बस यही दोनों हैं Laws of Reflection. तो रिफ्लेक्शन का मतलब समझ में आ गया तुम्हें? ओके, अ, इसको अपन डिफाइन कैसे करेंगे ये समझ में आ गया? ये टर्म्स तुम्हें समझ में आ गए कि what is light, incident light ray, the ray which falls on the surface is called incident light ray, the ray that bounces back is known as reflected ray. If we draw a perpendicular on the reflecting surface at the point of incidence, बेटा हमेशा ध्यान रखना कि जो तुम नॉर्मल ड्रॉ करते हो मीडियम के सरफेस के ऊपर, है ना, वो तुम पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर ही करो। ऐसा ना हो कि पॉइंट ऑफ इंसिडेंस बन रहा है ये, नॉर्मल तुमने जो है ना कहीं और जाकर के ड्रॉ कर दिए, नहीं, नॉर्मल जो आप ड्रॉ करोगे बेटा वो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर ही करोगे, ठीक है। फिर इसके बाद में in reflection path of light rays changes without any change in medium. ऐसा नहीं है कि लाइट रेस का यहाँ पर पाथ चेंज नहीं होता, होता है, लेकिन मीडियम चेंज नहीं होता। मैंने क्या कहा था कि तुम्हारे डेफिनेशन में भी सेम मीडियम जो टर्म है वो आना चाहिए।
कि चलो रिफ्लेक्शन हुआ light का, light का पाथ चेंज हो गया। आप बोलोगे कि मैम light का पाथ कैसे चेंज हो गया? अरे दिमाग लगाओ ना, light तो ऐसे जा रही थी लेकिन टकराने के बाद वो ऐसे जाने लगी, तो light का तो पाथ चेंज हुआ ना। कि सपोज मैं जा रही थी मार्केट वो पानी पूरी खाने के लिए और अचानक से जो है मेरी मम्मी ने वहां मुझे बुला लिया, तो मैं लौट गई वापस अपने घर, तो मेरा पाथ चेंज हुआ कि नहीं हुआ? कि light जा रही थी ऐसे नीचे की तरफ आगे की तरफ, लेकिन अब वो कहाँ जाने लगी टकराने के बाद ऐसे, तो पाथ तो चेंज हुआ लेकिन मीडियम चेंज नहीं हुआ। ओके, ये हो गए लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, ये केसेस हो गए। अब आ जाओ अपन कुछ सवाल लगा लेते हैं, ठीक है ना। और वो जो डिफ्यूज और जो रेगुलर रिफ्लेक्शन है ना वो भी मैं आपको पढ़ा दूंगी। चलो पहले अपन कुछ सवाल लगा लेते हैं। What would be the angle of incidence for a light ray having zero reflection angle? क्या बोला जा रहा है कि what would be the angle of incidence for a light ray having zero reflection angle, यानी कि आ, या इस सवाल को ना थोड़ा सा अपन ऐसे भी आ, मतलब रिफ्रेम में आपके आपके लिए कर, कर देती हूँ कि मान लो कि कोई इंसिडेंट रे ऐसे आ रही है, ठीक है, जो नॉर्मल के साथ जीरो डिग्री का एंगल बना रही है, तो फिर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना होगा? ये सवाल बेटा ऐसे भी आ जाता है। ये मान लो कि एक इंसिडेंट रे ऐसे आई जो नॉर्मल के साथ जीरो डिग्री का बनाती है एंगल, मतलब कि angle of incident zero degree का बनता है, तो फिर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना होगा? नियम क्या होता है? नियम बोलता है कि भाई एंगल ऑफ इंसिडेंस हमेशा बराबर होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। तो यदि इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ जीरो डिग्री का एंगल बना रही है, मतलब कि यदि एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो है, इसका मतलब एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो होगा, मतलब कि रिफ्लेक्टेड रे भी नॉर्मल के साथ जीरो डिग्री का ही एंगल बनाएगी। अब ये बात सुनकर के बच्चों को लगता है कि ma'am angle of incidence zero, angle of reflection भी जीरो, इसका मतलब रिफ्लेक्शन होगा नहीं क्या? अरे होगा ना, क्यों नहीं होगा? बस इस केस में क्या होगा, रिफ्लेक्टेड रे ना बेटा इंसिडेंट रे के ही पाथ को रिट्रेस कर लेती है। क्या मतलब हुआ? देखो जीरो एंगल ऑफ इंसिडेंस या एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के जीरो होने का मतलब क्या होता है, सबसे पहले मैं तुमको वो बताती हूँ। मान लो कि ये क्या है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, और पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर मैंने क्या करा है, एक नॉर्मल ड्रॉ कर दी है। अब मैं क्या बोल रही हूँ, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल जीरो। बेटा इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल जीरो कब हो सकता है, जब दोनों कोइंसाइड करे, यानी कि अगर नॉर्मल ये है तो इंसिडेंट रे भी ऐसे आकर के गिर जाए। इसको अपन ऐसा भी बोलते हैं कि इंसिडेंट रे क्या है, नॉर्मली आकर के गिर रही है सरफेस पर। नॉर्मली इंसिडेंट रे के नॉर्मली सरफेस के ऊपर आकर के गिरने का मतलब क्या है कि इंसिडेंट रे सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रही है। कहने के बेटा अलग अलग तरीके हैं, जब अपन सॉल्व करेंगे ना सवालों को तो हर तरह के सवाल तुमको मैं बताऊंगी, ताकि जितने भी पैटर्न के क्वेश्चंस बनते हैं इसके ऊपर वो सब तुम्हें आ, मतलब तुम्हारी नॉलेज में आ जाए, ठीक है। तो मतलब आप मतलब मतलब एक ही है सवालों का, बस ये कि वर्ड्स का इस्तेमाल कुछ ऐसे करते हैं कि थोड़ा सा जो है ना बच्चों के लिए कई बार चैलेंजिंग हो जाता है कि मैम ये नॉर्मली light आकर के गिर रही है, इसका मतलब क्या है। बेटा अगर इंसिडेंट रे सवाल में बोला जा रहा है ना कि इंसिडेंट रे नॉर्मली आकर के गिर रही है किसी मीडियम के सरफेस के ऊपर, इसका मतलब ये है कि इंसिडेंट रे कुछ ऐसे आकर के गिर रही है सरफेस के ऊपर कि वो सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रही है। तो आप बोलोगे कि मैम आपने तो नॉर्मल के लिए भी बोला था कि नॉर्मल क्या होती है, एक ऐसी लाइन जो मीडियम के सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाती है। एग्जैक्टली एग्जैक्टली माय पॉइंट. तुम दिमाग लगाओ कि ये क्या है, मीडियम का सरफेस है, ठीक है, और इसके ऊपर आकर के इंसिडेंट लाइट रे क्या हुआ है बेटा, नॉर्मली आकर के गिर रही है, मतलब कि इस पॉइंट सरफेस के इस पॉइंट पे आकर के light ray, incident light ray आकर के गिर गई, और ऐसे गिरी ऐसे गिरी कि इसने सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बना लिया है। अब अपन क्या करेंगे, अब अपन इसी पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। कैसे ड्रॉ करेंगे बच्चों, ऐसे, मतलब कि इंसिडेंट रे और नॉर्मल बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर ही आ गई हैं, क्योंकि इंसिडेंट रे सरफेस के ऊपर नॉर्मली आकर के गिर रही है, यानी कि सरफेस के साथ इंसिडेंट रे 90 डिग्री का एंगल बना रही हो, फिर उसी पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर हम नॉर्मल भी ड्रॉ कर देंगे, यानी कि इंसिडेंट रे ऐसी और नॉर्मल उसके ऊपर ऐसी, तो इनके बीच का एंगल बेटा जीरो हो गया कि नहीं हो गया, मतलब इंसिडेंट रे या नॉर्मल के बीच का एंगल जीरो हो गया, मतलब कि यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो हो गया। तो नियम क्या बोलता है, पहला नियम कि अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो हो जाएगा ना। रिफ्लेक्टेड रे बोलेगी कि ओहो इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ तो आज कोई एंगल बनाई नहीं है, तो मैं भी नॉर्मल के साथ एंगल नहीं बनाऊंगी। मतलब कि जैसी लाइट रे आई थी ना बेटा, वैसे के वैसे वो निकल भी जाएगी। ये देखो, ये बन गई अपनी रिफ्लेक्टेड रे। जैसे कि आप ये समझ लो कि ये आई थी incident ray, point of incidence पे हमने बना दिया नॉर्मल, तो नॉर्मल आ गई कहाँ, इंसिडेंट रे के ऊपर ही, और रिफ्लेक्टेड रे भी आ गई उसके ऊपर ही, क्योंकि रिफ्लेक्टेड रे को भी नॉर्मल के साथ आज एंगल नहीं बनाना है, मतलब कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन को जीरो करना ही पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, तो इस तरीके से आप बोल सकते हो कि रिफ्लेक्टेड रे ने क्या करा है, इंसिडेंट रे के ही पाथ को रिट्रेस कर लिया है। ट्रेस का मतलब समझते हो ना, कॉपी करना।
तो रिफ्लेक्टेड रे ने बोला कि भैया जैसी इंसिडेंट रे, भाई देखो रिफ्लेक्टेड रे बोलती है कि इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ आज कोई एंगल नहीं बनाया तो मुझे भी नहीं बनाना, तो मुझे भी नहीं बनाना, कैसे नहीं बनाना? तो रिफ्लेक्टेड रे बोलती है कि देखो जैसे इंसिडेंट रे आई थी ना, जैसे इंसिडेंट रे आई थी वैसे के वैसे मैं निकल लाऊं, मैं निकल लूंगी। तो इंसिडेंट रे आई ऐसे थी तो रिफ्लेक्टेड रे निकल ली, यानी कि उसी के पाथ को रिट्रेस कर लिया। तो एंगल ऑफ Reflection भी क्या हो गया, जीरो हो गया। तो ये सवाल बेटा इसी के ऊपर था, ये सवाल इसी के ऊपर था कि what would be the angle of incidence for a light ray having zero angle of reflection. तो यदि एंगल ऑफ Reflection जीरो, इसका मतलब क्या, एंगल ऑफ इंसिडेंस भी जीरो ही होगा ना मुन्ना, और क्या ही होगा। ठीक है, और तरीके क्या हो सकते हैं इसी सवाल को देखो, आंसर अपना वही रहेगा जीरो डिग्री, लेकिन, अ, क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से अपन फ्रेम कर सकते हैं। एक सवाल तो ये हो गया, दूसरा सवाल ये होता है कि अगर इंसिडेंट रे, अ, सरफेस के ऊपर आकर के नॉर्मली गिर रही है तो फिर एंगल ऑफ Reflection क्या होगा। तो आप बोल सकते हो कि मैम अगर नॉर्मली आकर के गिर रही है इंसिडेंट रे, इसका मतलब इंसिडेंट रे सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रही है, लेकिन नॉर्मल के साथ वो बनाएगी जीरो डिग्री का एंगल, तो एंगल ऑफ Reflection भी क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री। और इस केस में क्या होगा, रिफ्लेक्टेड रे इंसिडेंट रे के पाथ को रिट्रेस कर लेगी कि जैसी इंसिडेंट रे आई थी वैसे के वैसे रिफ्लेक्टेड रे निकल भी ली। ठीक है, आ, उसके अलावा, आ, और क्या तरीका हो सकता है, हाँ कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो जीरो है तो एंगल ऑफ Reflection क्या होगा। ठीक है, चलो next question, find the angle of incidence and the angle of reflection from the diagram. अच्छा, इस केस में बेटा आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Reflection निकालना है। देखो ऐसे ही कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Reflection बराबर ही होते हैं, ठीक है, एक निकालो तो दूसरा अपने आप आ जाएगा। अब बच्चे यहाँ पर क्या करते हैं, खुश हो जाते हैं और वो बोलते हैं कि मैम एंगल ऑफ इंसिडेंस तो ऑलरेडी दिया हुआ है, तो इसका जवाब क्या हो जाएगा, इसका जवाब हो जाएगा 35 डिग्री 35 डिग्री, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने क्या सिखाया है, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल होता है, ये होता है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये नहीं होता है जो दिया हुआ है सवाल में आपको 35 डिग्री होगा कोई एंगल, लेकिन ये सरफेस और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालने के लिए अपन करेंगे क्या, भाई अपन को देखो ये तो पता ही है ना कि नॉर्मल और सरफेस के बीच का एंगल कितना होता है। नॉर्मल और सरफेस के बीच में, अ, एंगल बनता है 90 डिग्री का, और आपको ये वाला एंगल भी दिया हुआ है, मतलब आपको ये वाला एंगल पता है, आपको ये वाला एंगल पता है, तो इतने बड़े एंगल में से है, इतने बड़े एंगल में से अगर आप ये छोटा वाला एंगल माइनस कर दोगे तो आपके पास ये एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं आ जाएगा क्या? दिमाग लगाओ ना, आपके पास ये वाला एंगल गिवन है कितना, 90 डिग्री, जो कि नॉर्मल और सरफेस के साथ बन रहा है, ठीक है, और आपके पास ये वाला एंगल गिवन है जो कि सरफेस और इंसिडेंट रे के बीच में बन रहा है, तो अगर आप ये वाले एंगल में से ये वाला माइनस कर दोगे तो ये एंगल नहीं आ जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंस। कर दो तो 90 डिग्री माइनस 35 डिग्री कर दो, कितना आ जाएगा, 55 डिग्री आ जाएगा, यानी कि angle of incidence, angle of incidence आ जाएगा 55 डिग्री। और अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस 55 डिग्री है बेटा तो एंगल ऑफ Reflection भी तो उतना ही होगा ना। तो सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, ठीक, कि दोनों ही क्या होंगे? 55 55 degree. Next, the angle at which the light ray strikes the reflective plane surface is 50 degree. Find the angle of incidence. Okay, ध्यान रखना बेटा, यहाँ पर क्या बोला गया है कि light रे आकर के गिर रही है रिफ्लेक्टिव प्लेन सरफेस के ऊपर, कितना एंगल बना करके? 56 डिग्री। यहाँ पर जो इंसिडेंट रे है ना बेटा, वो रिफ्लेक्टिव सरफेस के साथ बना रही है 56 डिग्री का एंगल। ये मत समझना कि मैम रिफ्लेक्टिव सरफेस के ऊपर आकर के गिर रही है light रे, 56 डिग्री का एंगल बन रहा है तो वही होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस। नहीं, ध्यान से पढ़ो सवाल को कि the angle at which the light ray strikes the reflective plane surface जो भी है इज 56 डिग्री, यानी कि इंसिडेंट रे और प्लेन जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उसके बीच के, इनके बीच का एंगल कितना है? 56 डिग्री है। तो बताओ एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा? तो सबसे पहले अपन को क्या करना पड़ेगा बेटा, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा। फिर ये बनेगा क्या एंगल ऑफ इंसिडेंस। कैसे निकालेंगे भाई, इतना पूरा आपको एंगल पता है 90 डिग्री, तो 90 में से 56 माइनस कर दो, 90 में से 56 माइनस कर दो, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस। आई बात समझ में? तो प्लीज ध्यान रखना कि यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टिव सरफेस और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल दिया था, एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालना था, जैसे कि अपने पिछले वाले क्वेश्चन में भी निकाला। कितना आंसर आ गया, 34 डिग्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एंगल ऑफ Reflection. तो बेटा यदि एंगल ऑफ इंसिडेंस है 34 डिग्री तो एंगल ऑफ Reflection भी उतना ही होगा, कोई इसमें बहुत, अ, कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट पार्ट क्या है क्वेश्चन का, the angle made by the reflected ray and the surface. अब यहाँ पर क्या बोला गया, रिफ्लेक्टेड रे और सरफेस के बीच में कितना एंगल बना है आपको वो निकालना है। तो देखो इंसिडेंट रे ऐसे आई थी जिसने कि सरफेस के साथ 56 डिग्री का एंगल बनाया था, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर हमने नॉर्मल ड्रॉ करा तो अपना एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बन गया 34 डिग्री का। तो उस हिसाब से एंगल ऑफ Reflection भी कितना बन गया, एंगल ऑफ Reflection भी बन गया 34 डिग्री का। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें ये वाला एंगल निकालना है जो रिफ्लेक्टेड रे का बन रहा है सरफेस के साथ। कैसे यू नो हम क्या बोलते हैं इसको निकालेंगे भाई, आपको ये वाला पूरा एंगल पता है ना 90 डिग्री, तो 90 में से आप एंगल ऑफ Reflection माइनस कर दो तो रिफ्लेक्टेड रे और सरफेस के बीच का जो एंगल है वो आ जाएगा, वही 56 डिग्री, 56। ठीक है, चलो तो 90 माइनस एंगल ऑफ Reflection कितना आ जाएगा, रिफ्लेक्टेड रे और सरफेस के बीच का एंगल 56 डिग्री।
Next, the angle made by the incident and the reflected rays. Incident ray और रिफ्लेक्टेड रेज के बीच का जो एंगल बना है, मतलब कि ये वाला, ये आपकी इंसिडेंट रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है, तो इनके बीच का बेटा ये पूरा एंगल बना है ना, भाई देखो ना, ये आपकी इंसिडेंट रे है, ये आपकी रिफ्लेक्टेड रे है, तो इनके बीच का एंगल कितना बना? तो आप बोलोगे कि मैम इनके बीच का एंगल तो एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Reflection है, हाँ दोनों को ऐड कर दो, तो angle of incidence plus angle of reflection, मतलब कि 34 डिग्री प्लस 34 डिग्री कितना हो जाएगा, 68 डिग्री हो जाएगा मैम। तो incident ray and reflected ray के बीच का एंगल कितना है, 68 डिग्री। ठीक, next question, figure shows an incident ray AO and the normal ON on a plane mirror. The angle which the incident ray OA, AO sorry, uh, makes with a mirror is 30 degree. Okay, तो पूछा क्या गया है? अरे इसका तो सवाल ही मिसिंग है। चलो वही बताना होगा, क्या बोलते हैं, angle of incidence, angle of reflection. तो अब तो मुझे लगता है कि तुम लोगों से ये बहुत ही आसानी से बन जाएगा, है ना। इंसिडेंट रे और सरफेस के बीच का एंगल कितना है, 30 डिग्री है, तो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का कितना बनेगा एंगल, 90 माइनस 30, 60 डिग्री। तो रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का भी एंगल कितना बन जाएगा बेटा, 60 डिग्री, लाइक दिस। तो कोई बहुत बड़ी बात तो थी नहीं उसमें, ठीक है। 120 डिग्री, 120 डिग्री, कुछ तो इस सवाल में मिसिंग है। चलो एक काम करते हैं, जो ये वाला क्वेश्चन है ना, ये अपन अगले सेशन में देख लेते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन में कुछ तो मिसिंग है। Figure shows an incident ray AO and the normal ON on a plane mirror. The angle which the incident ray AO makes with the mirror is 30 degree. पूछा ये तो दिया हुआ है <laughs> लेकिन पूछा गया है सवाल में क्या, वो यहाँ पर गिवन नहीं। तो एक काम करते हैं, जो अपना डीपीपी वाला सेशन होगा ना, उसमें अपन ये वाला क्वेश्चन रख लेंगे, क्योंकि इसका जो आंसर है वो भी कुछ अलग ही आ रहा है। तो अपन इसको रखेंगे कहाँ, अपने अगले सेशन की डीपीपी में। ओके, तो बेटा यहाँ तक कि आपको सारे सवाल समझ में आ गए। देखो अपन ने light का Reflection समझ लिया है, Reflection जो है light का जिन लॉज को फॉलो करके होता है अपन ने वो लॉज भी देख लिए हैं, और कुछ सवाल जो कि बहुत ही कॉमन टाइप के होते हैं इस टॉपिक के ऊपर बनते हैं, वो अपन सवाल भी देख चुके हैं। और अगर मतलब ऐसे अब अब अपन और भी क्वेश्चंस करेंगे आ, हमारे डीपीपीज में, ठीक है। अब कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए आ, वापस से हम आते हैं कहाँ, light के Reflection के ऊपर, ठीक है। अब तुम्हारे दिमाग में एक सवाल आना चाहिए कि मैम आ, चलो ठीक है, हमें समझ में आ गया कि light आ रही थी एयर में ट्रैवल करके, कोई दूसरा मीडियम आया उसके सरफेस से जा करके you know मतलब light ऐसे टकरा गई, टकराने के बाद light वापस आ गई उस एयर वाले मीडियम में, लेकिन वो टकराने के बाद वो जो रिफ्लेक्टेड रे निकलती है मैम, मतलब आफ्टर रिफ्लेक्शन वो जो रिफ्लेक्टेड रे निकलती है जो फिर से एयर वाले मीडियम में ही ट्रैवल करना मतलब कंटिन्यू करती है, मैम ये रिफ्लेक्टेड रे जाती कहाँ है? कभी मतलब ये दिमाग में आया क्या ख्याल कि light आई, टकराई, टकराने के बाद वापस आ गई, लेकिन वापस जाती कहाँ है light, ये आपको पता चला क्या? बेटा वो light जाती है हमारी आंखों में। प्रीवियस लेक्चर में अगर तुमको याद हो, तुमको मैंने बताया था कि हम कोई भी ऑब्जेक्ट को तभी देख पाते हैं जब उससे निकलने वाली light रेज हमारी आंखों तक पड़े। जैसे कि अगर तुम्हारे कमरे में अंधेरा है, कहने को वो कमरा तुम्हारा है, जो उसमें सामान है वो भी तुम्हारा है, तुम्हें पता है कि यहाँ पर फ्रिज मतलब यहाँ पर बेड है, यहाँ पर टेबल है ना, सब तुम्हें पता होता है। लेकिन अगर तुम्हारे कमरे में अंधेरा है, कहीं से भी रोशनी जो है ना तुम्हारे कमरे में नहीं आ रही है, तो उस अंधेरे अपने ही कमरे में जब तुम जाओगे ना तो तुम्हें कुछ भी नहीं दिखेगा। क्यों? क्या वहाँ से टेबल, चेयर, तुम्हारा बेड, मैट्रेस, तुम्हारे कपड़े, वार्डरोब सब हटा दिया गया है क्या? नहीं, हटाया तो कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी अंधेरे कमरे में तुमको दिखेगा नहीं। क्यों? क्योंकि तुम्हारे उस कमरे में जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं उन ऑब्जेक्ट्स से निकलने वाली light रेज तुम्हारी आंखों तक पहुंच नहीं रही हैं, इसलिए तुमको वो ऑब्जेक्ट्स दिख नहीं रहे हैं। ना तुमको तुम्हारा बेड दिख रहा है, ना मैट्रेस दिख रहा है, <coughs> ना कपड़े दिख रहे हैं, तुम्हें कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो ज़रूरी ये है कि एक ऑब्जेक्ट से निकलने वाली light रेज हमारी आंखों तक पहुंचे, तभी बेटा वो हमें ऑब्जेक्ट नजर आएगा, अदरवाइज तो भूल जाओ, उस ऑब्जेक्ट को दिखेगा ही नहीं। तो अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि एग्जैक्टली तुम्हारे टेबल पर रखी हुई बुक या खुद टेबल तुम्हें कैसे दिखती है। देखो, ये तुम्हारे कमरे की वो है क्या, ट्यूबलाइट है या बल्ब, कुछ भी बोल लो, ठीक है ना, ये है, सपोज एक बल्ब लगा हुआ है, ठीक है, और ये है टेबल, समथिंग लाइक दैट। टेबल पर इस तरह से कुछ बुक रखी हुई है, ठीक है। एक काम करें क्या, इसको थोड़ा सा साइड में, हम्म, ये है बच्चों टेबल, टेबल पर बुक रखी हुई है और यहाँ पर हम खड़े हुए हैं, यहाँ पर हम खड़े हुए हैं अपनी आँख लेकर के, मतलब दोनों आँखें लेकर के, ठीक है। मान लो कि ये क्या है, दोनों अपनी आँखें हैं, ठीक है। आप बोलोगे मैम इतनी भद्दी आंखें तो नहीं है हमारी, अरे समझ लो ना, समझने में क्या जाता है। अब जैसे ही तुम क्या करोगे, यहाँ से टक करके स्विच ऑन करोगे तो बल्ब से जो है बेटा light आएगी, है ना। ये देखो कुछ इस तरीके से light रेज आएंगी, ये यार ये light रेज Like this, like this, बहुत सारी बेटा light रेज आएंगी जो टेबल के ऊपर गिरेंगी। टेबल के ऊपर जो रखी हुई किताब है बेटा उसके ऊपर भी ये light रेज आकर के ऐसे गिरेंगी, ठीक है। तो जैसे ही तुमने स्विच ऑन करा, बल्ब से light आना शुरू हुई, light रेज आ रही हैं, टेबल के ऊपर गिर रही हैं, टेबल के ऊपर जो किताब रखी हुई है बेटा उसके ऊपर भी light रेज आकर के गिर रही हैं। क्या होगा? अरे Reflection होगा ना। अभी तो पढ़ के आए हैं light का Reflection, कि किसी दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर जाकर के जब light गिरती है तो गिरने के बाद, टकराने के बाद वापस लौट जाती है। तो यहाँ पर भी बेटा light रेज का बाउंस बैक ही हमको देखना है कि जैसे कि मान लो कि ये light रे है, ये light रे है, ठीक है, मतलब ये मान लो कि ये क्या है, इंसिडेंट light रे है। बल्ब से कहाँ आ रही है? बल्ब से आ रही है, आप बोल सकते हो कि एयर मीडियम में ट्रेवल करके। बेटा बल्ब और टेबल और टेबल के ऊपर जो बुक रखी हुई है इनके बीच में है क्या? अरे तुम क्या खुल गए भैया, इनके बीच में क्या है? इनके बीच में हवा ही तो है ना। तुम्हारे कमरे में बल्ब लगा हुआ है, टेबल रखी हुई है, टेबल के ऊपर बुक रखी हुई है, तो इनके बीच में क्या है? हवा ही तो है ना, एयर ही तो है। तो उस एयर मीडियम में ट्रैवल करके, अब समझ में आया कि मैंने क्यों एयर मीडियम लिया था स्टार्टिंग में, तो इस एयर मीडियम में ट्रैवल करके बेटा देखो इतनी सारी इंसिडेंट रेज आ रही हैं और टेबल के ऊपर या जो बुक रखी हुई है उसके ऊपर आकर के गिर रही हैं। क्या होगा? Reflection होगा। तो मान लो ये आई है इंसिडेंट रे, इसका Reflection होगा, तो आफ्टर Reflection ये निकली रिफ्लेक्टेड रे, ये निकली रिफ्लेक्टेड रे। यहाँ पर भी देखो ये निकली रिफ्लेक्टेड रे, यहाँ पर देखो ये निकली रिफ्लेक्टेड रे, और रिफ्लेक्टेड रेज पहुंच कहाँ रही हैं? आंखों तक पहुंच रही हैं। तो जैसे ही टेबल से रिफ्लेक्ट होने वाली रिफ्लेक्टेड रेज हमारी आंखों तक पहुंचेंगी, अब बेटा हमारी आंखें तो बहुत भोली होती है ना, देखो तुम्हें साइंस पता है, तुम्हारे दिमाग को पता है, लेकिन तुम्हारी आंखों को तो साइंस नहीं पता ना। तुम्हारी आंखें सोचती हैं कि भैया ये जो light रेज आ रही हैं ये कहाँ से आ रही हैं? टेबल से आ रही हैं। तो टेबल की इमेज बन जाएगी आंखों में और फिर ब्रेन बताएगा कि अरे बुद्धू ये तो टेबल है। इन शॉर्ट हमको टेबल दिखनी शुरू हो जाएगी। सिमिलरली किताब दिख रही है, इसके ऊपर भी light रेज आकर के इंसिडेंट हो रही हैं, तो Reflection होगा। रिफ्लेक्टेड रेज देखो निकल निकल करके कहाँ पहुंचेंगी? हमारी आंखों तक पहुंचेंगी। तो टेबल के ऊपर जो बुक रखी हुई है बेटा उस बुक से भी light रेज निकल करके तुम्हारी आंखों तक पड़ेंगी, तो तुमको टेबल के ऊपर रखी हुई बुक भी दिखने लग जाएगी। इसे हम कहते हैं Reflection. वहीं अगर मैं ये बल्ब बंद कर दूं उठा करके तो काहे की light रेज, काहे का इंसिडेंस, काहे का Reflection, कुछ भी नहीं होगा, तुम्हें कुछ नहीं दिखेगा। लेकिन जैसे ही मैं light ऑन करूंगी रोशनी आनी शुरू हो जाएगी, light रेज गिरेंगी टेबल के ऊपर, बुक के ऊपर, और भी जो सामान रखा हुआ है, सपोज यहाँ पर तुम्हारा बेड रखा हुआ है, यहाँ पर तुम्हारा क्या बोलते हैं वो एक चेयर रखी हुई है जिसके ऊपर हमेशा जो ना कपड़े पड़े रहते हैं, है ना। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर बेटा light रेज आकर के इंसिडेंट होंगी और आफ्टर Reflection सारी की सारी जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी ना, नॉट सारी लेकिन हाँ मेजोरिटी जो light रेज होंगी ना बेटा, मेजोरिटी भी नहीं, बस इतना समझ लो कि हाँ जितना भी सामान रखा है तुम्हारे कमरे में उन सभी सामान के ऊपर light रेज आकर के इंसिडेंट होंगी। आप बोल सकते हो कि, अ, सपोज Reflection हो जाएगा, आफ्टर Reflection, ठीक है, आफ्टर Reflection जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी वो हमारी आँखों तक पहुंचेंगी, तो हमारी आँखों को टेबल, चेयर, जितनी भी चीज़ें ना वो सब दिखनी शुरू हो जाएँगी। ठीक है, एक अच्छी सी पिक्चर दिखाती हूँ मैं तुमको। ये देखो, ये पहाड़ दिख रहा है, बढ़िया बर्फ लगी हुई है पहाड़ पर, है ना। ये देखो पहाड़ मस्त, बादल भी दिख रहे हैं। ये क्या है? ये पूरा पानी है, और कई हद तक तुमको पानी में भी क्या हो रहा है बेटा, इस पहाड़ की इमेज दिख रही है। ये देखो ना, ये पहाड़, उसकी देखो इमेज दिख रही है कि नहीं दिख रही है। देखो बादल की भी इमेज बन रही है पानी पर। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ? मतलब कि हमको पहाड़ दिख रहे हैं, पहाड़ के ऊपर जो बर्फ है वो दिख रही है, और जो बर्फ के ऊपर जो आसमान में जो बादल है वो भी दिख रहे हैं, और पहाड़ के नीचे जो इसके बेस पर पानी है, पानी में भी हमको पहाड़, उसके ऊपर पड़ी बर्फ, उसके ऊपर जो आसमान में जो बादल है वो भी दिख रहे हैं। ये कैसे हुआ? ये भी हुआ है Reflection से। मैंने क्या कहा था, बेसिक एग्जाम्पल दूँगी ताकि तुम रिलेट कर पाओ। मान लो कि तुम यहाँ पर खड़े हुए हो, तुम यहाँ पर खड़े हुए हो अपनी आँख लेकर के, ठीक है ना, मतलब आँखें लेकर के। अब यहाँ से आए सूरज मामू, नहीं मामू तो चंदा मामा होता है ना, सूरज चाचू आ गए हैं, चलो ठीक है। अब देखो light रेज गिरना शुरू हुई, light रेज बेटा गिरना शुरू हुई लाइक दिस। तो पहाड़ के ऊपर light रेज गिर रही हैं, पहाड़ के ऊपर जो बर्फ है उसके ऊपर light रेज गिर रही हैं, आसमान में ये जो बादल है बेटा इनके ऊपर भी तो सन की जो किरणें हैं, जो रोशनी है, जो light रेज है वो तो पहुंचेंगी ही पहुंचेंगी लाइक दिस। अब क्या होगा, light रेज आकर के इंसिडेंट हो रही हैं पहाड़ के ऊपर, बर्फ के ऊपर, बादलों के ऊपर, फिर होगा Reflection, और फिर वो रिफ्लेक्टेड रेज निकलेंगी और कहाँ जाएँगी, वो रिफ्लेक्टेड रेज बेटा जाएँगी हमारी आँखों तक। ये देखो कुछ इस तरीके से, मतलब light रेज आई सन से, इंसिडेंट हुई इन सब चीजों के ऊपर, इनसे टकराने के बाद light रेज ने बोला कि भैया मैं क्यों जाऊं पहाड़ के अंदर, मैं तो टकरा करके वापस उछल के निकल लूँगी, मतलब कि वही Reflection हो जाएगा और रिफ्लेक्टेड रेज जो होंगी ना बेटा वो जाएँगी हमारी आँखों के अंदर। तो जैसे ही रिफ्लेक्टेड रेज हमारी आँखों के अंदर गई, सपोज पहाड़ से निकल के आ रही है रिफ्लेक्टेड रेज, तो हमारी आँखों को पहाड़ दिखना शुरू हो जाएगा। बर्फ से निकल के आ रही है रिफ्लेक्टेड रेज, तो आँखों को पहाड़ के ऊपर की जो बर्फ है वो दिखना शुरू हो जाएगी। बादल की जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो पड़ेंगी आँखों पे, तो आँखों को बादल दिखना शुरू हो जाएँगे। ये समझ में आया?
अब तुम्हें क्या लगता है कि यहाँ पर जो रिफ्लेक्टेड रेज पहाड़ों से, बर्फ से, बादलों से जो निकल रही हैं, वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी आंखों तक पहुंचेंगी क्या? बेटा light रेज बहुत सारी होती हैं। ये मत समझना कि मैम आपने तो बस इतनी सी बनाई है तो इतनी light रेज से तो ऐसा है कि मैं अकेले जाऊंगा ना तो मुझे जो है ना पहाड़, नदी, तालाब सब दिखेगा, अगर मेरा दोस्त जाएगा साथ में तो उसको नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि light रेज तो बस इतनी सी है, तो सारी की सारी light रेज तो मेरी आंखों में चली गई, तो मुझे सब चीज़ें दिख रही हैं। मेरे दोस्त की आंखों में तो मैम light रेज जाएंगी नहीं, उसको दिखेगा नहीं। ऐसा नहीं होता बेटा, बहुत सारी light रेज होती हैं, उतनी मैं यहाँ पे बना नहीं सकती हूँ, ठीक है ना। हाँ, तो मैं तुमसे ये बोल रही थी कि तुम्हें क्या लग रहा है जितनी भी यहाँ पर light रेज तुम्हें दिख रही हैं, कौन सी रिफ्लेक्टेड रेज यहाँ पर जो तुमको दिख रही है ना, ये सारी की सारी रिफ्लेक्टेड रेज तुम्हारी आंखों तक ही जाएंगी क्या? कुछ रिफ्लेक्टेड रेज ऐसी भी होंगी बेटा, कुछ पहाड़, ये बर्फ है ना, और बादलों से जो निकलने वाली जो रिफ्लेक्टेड रेज है बेटा, कुछ ऐसी भी होंगी जो पानी के ऊपर आकर के गिरेंगी। मान लो कि उन रिफ्लेक्टेड रेज को मैं एक अलग कलर से, चलो यहाँ पे मैं बनाती हूँ, ठीक है। मान लो कि ये पहाड़ है, देखो ये सनलाइट आई, पहाड़ के ऊपर गिरी, इंसिडेंट हुई, रिफ्लेक्शन हुआ, तो ये देखो ये आई रिफ्लेक्टेड रे और ये पानी के ऊपर जाकर के गिर गई। पहाड़ के ऊपर आई थी ये light रे, इंसिडेंट हुई थी, रिफ्लेक्शन हुआ, रिफ्लेक्टेड रे निकली और वो रिफ्लेक्टेड रे तुम्हारी आंख के ऊपर नहीं गई, मतलब तुम्हारी आंख के पास नहीं गई, वो रिफ्लेक्टेड रे कहाँ गई? पानी में गई। और पानी के सरफेस पे जाकर के बेटा वो रिफ्लेक्टेड रे टकरा गई। तो रिफ्लेक्टेड रे ने बोला कि ओ my गॉड, मैं तो दूसरे मीडियम के सरफेस के ऊपर आकर के गिर रही हूँ, तो अब मुझे क्या करना चाहिए, यहाँ से टकरा के बाउंस बैक कर लेना चाहिए, यानी कि अब दोबारा से बेटा पानी के सरफेस पर क्या होने वाला है, रिफ्लेक्शन होने वाला है। पानी के सरफेस पर क्या होने वाला है, रिफ्लेक्शन होने वाला है। पहला रिफ्लेक्शन तो पहाड़ के ऊपर हुआ, तो रिफ्लेक्टेड रेज तुम्हारी आंखों तक पहुंची तो तुम्हें पहाड़ दिखने लग गया। अब दूसरा रिफ्लेक्शन क्या होगा, पानी के सरफेस पर होगा। लेकिन दूसरे रिफ्लेक्शन की खास बात क्या है, दूसरे रिफ्लेक्शन की खास बात यह है कि यहाँ पर पहले रिफ्लेक्शन की जो रिफ्लेक्टेड रे है वो दूसरे रिफ्लेक्शन की इंसिडेंट रे बन जाती है। देखो ना, ये जो बेटा है light रे, ये क्या है, पहले वाले जो पहाड़ पर जो रिफ्लेक्शन हुआ है, मतलब पहाड़ पर जो पहला वाला you know reflection हुआ है, उसी की तो रिफ्लेक्टेड रे है जो आकर के पानी की सरफेस के ऊपर आकर के गिर रही है। इसका मतलब दूसरे रिफ्लेक्शन की इंसिडेंट रे बन रही है। अब क्या होगा, कुछ नहीं, रिफ्लेक्शन होगा और ये रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ आ जाएगी, आंखों में आ जाएगी। तो आंखों में क्या होगा? आंखों में बेटा तुम्हें पानी में पहाड़ का रिफ्लेक्शन नजर आएगा। मैंने क्या बोला, हमारी आंखें तो भोली होती है ना, आंखों को लगा कि अरे आ, पानी से क्या हो रहा है, आ, पहाड़ की light रेज आ रही हैं, तो हमारी आंखों ने क्या करा, पानी में ही पहाड़ की इमेज बना ली। ऑब्जेक्ट तभी नजर आएगा बेटा जब उससे निकलने वाली light रेज हमारी आंखों तक पहुंचेंगी। तो ऐसा नहीं कि पहाड़, ये नदी, ये तालाब, कुछ दिख, सब दिख रहा था, लेकिन फिर हुआ क्या, दो बार मतलब दूसरी बार रिफ्लेक्शन भी हो गया। ये पहाड़ से जो रिफ्लेक्टेड रेज आई थी बेटा, वो पानी के ऊपर आकर के गिर गई, सरफेस के ऊपर आकर के गिर रही। तो यहाँ पर क्या हुआ, दूसरी बार रिफ्लेक्शन हुआ। दूसरी बार रिफ्लेक्शन से जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो भी क्या हुआ, हमारी आंखों तक पहुंची। तो पानी में हमारी आंखों को लगा कि अरे पानी में क्या हो रहा है, पहाड़ की, मतलब पानी से पहाड़ की light रेज आ रही है। इसका मतलब आंखों ने पानी में ही पहाड़ की इमेज बना ली। सिमिलरली ये जो बादल है बेटा, ये जो बादल है, इनके ऊपर light रे आकर के गिरी, रिफ्लेक्शन हुआ। वो रिफ्लेक्टेड रे कहाँ आ गई, वो रिफ्लेक्टेड रे कहाँ आ गई, देखो पानी के ऊपर आकर के गिर गई। तो पानी के ऊपर आकर के गिरने से क्या होगा, अब ये light रे सोचेगी कि मैं तो वापस चली, मैं क्यों यहाँ पर रहूं, है मैं क्यों यहाँ पर रहूं। तो अब यहाँ पर होगा एक और बार रिफ्लेक्शन, जैसे कि यहाँ पर पहाड़ के केस में होता है ना, वैसे यहाँ पर बादल के केस में भी होगा दूसरी बार रिफ्लेक्शन। और रिफ्लेक्शन के बाद में ये रिफ्लेक्टेड रे भी कहाँ पहुंचेगी बेटा, आंखों तक। तो हमारी आंखें क्या करेंगी, पानी में बादल की इमेज बना लेंगी। तो इसलिए तुमको साक्षात पहाड़, बर्फ, बादल तो दिखेंगे ही, पानी में भी तुमको पहाड़ का, बादल का, स्नो का रिफ्लेक्शन मिलेगा। ठीक है, चलो ओके। अब बेटा आ जाओ, अपन जरा बात करते हैं Types of Reflection के ऊपर। ठीक है, नॉर्मल light का रिफ्लेक्शन समझ में आ गया है ना। आ, आपको ये मैंने बता दिया कि भाई light का जब रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है, light का जब रिफ्लेक्शन होता है तो जो रिफ्लेक्टेड light रेज होती हैं वो जाती कहाँ हैं, तो हमने बोला कि भाई हमारी आंखों तक जाती हैं वो रिफ्लेक्टेड light रेज, तभी हमको सब चीज़ें दिखती हैं। ठीक है, और किस तरीके से पानी में चीज़ों का रिफ्लेक्शन हमको देखने को मिलता है वो भी मैंने आपको समझा दिया। अब चलो अपन बात करते हैं आगे की। याद करो मैंने तुमको स्टार्टिंग में एक सवाल पूछा था कि अगर तुम अपने कमरे में जो आईना लगा हुआ है उसके सामने जाकर के खड़े होंगे तो तुमको तुम्हारी इमेज दिखेगी, अपना मुंह तुम्हें दिखेगा। लेकिन अगर तुम्हारे कमरे में जो बेड है, जो दीवारें हैं, सीलिंग है, फर्श है, इनमें तुम्हें अपना चेहरा नहीं देखने को मिलता। वाई? क्या दीवार से टकराने के बाद light रेस का रिफ्लेक्शन नहीं होता। भाई अभी तक तो अपन ने क्या देखा, अभी तक अपन ने क्या देखा कि जब light रेस का रिफ्लेक्शन होता है तो रिफ्लेक्टेड light रेस कहाँ जाती है, हमारी आँखों तक जाती है। तो जिस चीज़ से रिफ्लेक्शन हुआ है, मतलब जिस भी सरफेस से light टकरा करके हमारी आँखों तक आ रही है, वो सरफेस हमको दिखना शुरू हो जाता है ना। जैसे कि मान लो कि ये क्या है, प्लेन मिरर है। मान लो कि ये क्या है बेटा, प्लेन मिरर है। अब प्लेन मिरर का जो बेटा, कोई भी मिरर आप ले लो, चाहे वो प्लेन हो चाहे वो कर्व्ड हो, मिरर का जो बेटा सरफेस होता है वो कितना स्मूथ होता है। कभी तुमने मिरर को ऐसे छू के देखा है? कभी साफ करे हो मिरर को कि नहीं करे हो? जरा तुम देखो मिरर को ऐसे छू के देखो, कितना सॉफ्ट, कितना नॉट सॉफ्ट, कितना स्मूथ होता है, हाईली पॉलिश्ड, एकदम शाइन मारता हुआ तुम्हारा आईना होता है कमरे का, घर का, है ना। तो इसके ऊपर सपोज यहाँ पर तुम्हारे आ, कमरे की light लगी हुई है, ठीक है, और इसके सामने तुम खड़े हुए हो। अभी मैं आपको ये समझा रही हूँ कि आईने के सामने जब हम खड़े होते हैं तो हमें हमारी शक्ल कैसे दिखती है। मैंने क्या बोला, तुम्हें बस एक ही फंडा याद रखना है कि जब किसी ऑब्जेक्ट से निकलने वाली light रेज हमारी आँखों तक पहुंचती हैं, हमें वो ऑब्जेक्ट तभी दिखता है। यानी कि अगर हमें मिरर के सामने खड़े होकर के मिरर में अपना you know reflection दिख रहा है, हमें अगर मिरर में अपनी इमेज बनती हुई नजर आ रही है, इसका मतलब क्या कि हमसे निकलने वाली रेज बेटा हमारी आँखों तक पहुँच रही है। मैं ये कह रही हूँ कि अगर आईने में तुम्हें तुम्हारी शक्ल दिख रही है, इसका मतलब क्या, तुम अपनी शक्ल देख पा रहे हो, इसका मतलब क्या कि तुम्हारे शक्ल से निकलने वाली light रेज तुम्हारी आँखों तक पहुँची होंगी ना, तब तो तुमको अपनी अपनी शक्ल दिख रही है मिरर पर, क्योंकि कोई ऑब्जेक्ट तभी दिखता है जब उससे निकलने वाली light रेज हमारी आँखों तक पहुँचे। तो वो चीज़ कैसे हो रही है, अब मैं तुम्हें वही समझा रही हूँ कि देखो ये क्या है, प्लेन मिरर है, इसका सरफेस बेटा बहुत ही स्मूथ एंड पॉलिश्ड रहता है, ठीक है। अब देखो कमरे की तुमने बत्ती जलाई, light रेज आई, light रेज कहाँ आई बेटा, तुम्हारे ऊपर आकर के गिरी, लाइक दिस, ये देखो light रेज आई और तुम्हारे ऊपर आकर के गिरी कुछ इस तरीके से। अब तुम क्या करोगे, तुम्हारी बॉडी क्या करेंगी, उन light रेज को रिफ्लेक्ट कर देंगी। जैसे ही तुम यहाँ पर बल्ब जलाओगे बेटा, रोशनी आना शुरू होगी, light रेज तुम्हारे ऊपर आकर के गिरेंगी, तुम्हारे ऊपर आकर के गिरेंगी और तुम्हारी बॉडी से टकरा करके light रेज बोलेंगे कि अरे बाप रे, बॉडी के अंदर क्यों जाना है, हम तो टकरा करके बाउंस बैक कर जाएँगे। तो देखो यहाँ पर अभी मैं बहुत सारी light रेज नहीं बना रही हूँ बेटा, अदरवाइज तुमको कंफ्यूजन हो जाएगी, ठीक है। तो सपोज ये light रे आई और तुम्हारे मुँह पे आकर के गिरी, तो तुम्हारे मुँह से क्या होगा, light रे टकरा करके बाउंस बैक कर जाएगी। तो ये देखो ये आ गई रिफ्लेक्टेड रे।
ये light रे तुम्हारे मुंह पे गिरी, टकराई और बाउंस बैक कर गई, मतलब कि रिफ्लेक्शन हो गया। तो देखो ये बन गई रिफ्लेक्टेड रे। अब ये रिफ्लेक्टेड रे कहाँ गई? तुम्हें क्या लगता है ये रिफ्लेक्टेड रे घूम करके तुम्हारी आंख में ही पहुंच जाएगी क्या? है ये ऐसे घूम करके ऐसे आंख में ही पहुंच जाएगी क्या? नहीं, ये रिफ्लेक्टेड रे जाएगी बेटा, अरे अरे तुम तो पूरा ही मिट गए। हाँ, ये रिफ्लेक्टेड रे जाएगी मिरर के ऊपर, ये रिफ्लेक्टेड रे जाएगी मिरर के ऊपर और मिरर के सरफेस पे जाकर के स्ट्राइक करेगी। और क्योंकि मिरर का सरफेस बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही पॉलिश्ड है, तो light बोलेगी अइला मैं कहाँ आकर के गिर गई, मैं मिरर के अंदर नहीं जाऊंगी, मैं तो दोबारा से बाउंस बैक कर जाऊंगी। ये light रे सबसे पहले बाउंस बैक कब करी थी? जब तुम्हारे मुंह पे, मुंह के ऊपर आकर के गिरी थी। फिर रिफ्लेक्टेड रे निकली, वो कहाँ गई? प्लेन मिरर के सरफेस के ऊपर जाकर के गिर गई। तो उसने बोला अब मैं क्या करूंगी, दोबारा से बाउंस बैक करूंगी। और दोबारा से बाउंस बैक करके बेटा, दोबारा से बाउंस बैक करके, रुको ये ठीक से नहीं बनी है। सपोज ये light आई, रिफ्लेक्शन हुआ और कुछ इस तरीके से मिरर के ऊपर जाकर के, मिरर के ऊपर जाकर के रिफ्लेक्टेड रे गिरी। गिरने के बाद जैसे कि भाई, जैसे कि यहाँ पर तुमको मैंने बताया ना कि पहले सूरज की किरणें आई, light रेज आई, पहाड़ के ऊपर गिरी, पहला रिफ्लेक्शन यहाँ हुआ, रिफ्लेक्टेड रेज कहाँ आ गई, पानी के ऊपर आकर के गिर गई। तो अब दूसरा रिफ्लेक्शन यहाँ होगा। पहले रिफ्लेक्शन की रिफ्लेक्टेड रेज यहाँ पर दूसरे रिफ्लेक्शन में इंसिडेंट रे का काम करती हैं। सेम केस बेटा यहाँ भी होगा, सेम केस देखो यहाँ भी होगा। कहाँ गए हम? हाँ, कि सबसे पहले light रेज आई, मुंह पे आकर के गिरी, रिफ्लेक्शन हुआ, कहाँ गई, मिरर के सरफेस के ऊपर जाकर के गिरी। अब यहाँ पर भी क्या होगा, दूसरे बार रिफ्लेक्शन होगा और दूसरी बार रिफ्लेक्शन से अब जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी ना बेटा, वो कहाँ आके घुस जाएंगी, तुम्हारी आंखों में। अब तुम्हारी आंखें तो भोली हैं, तो उनको लगेगा कि अरे देखो light रेज कहाँ से आ रही हैं, मिरर से आ रही हैं। और इसीलिए हमारी आंखें क्या करती हैं, हमारा जो मुंह है उसकी इमेज बना देती हैं मिरर के ऊपर। तो दर्पण में अपना चेहरा कब दिखता है? अगर तुम सपोज ये light बंद कर दो, भाई तुम तो सोचते हो कि दर्पण में ही, मतलब मिरर में ही क्या होता है, हमारी इमेज बनती है। तो उस हिसाब से तो कमरे में अगर घुप अंधेरा हो, कंप्लीट डार्कनेस हो, उस केस में भी तुम्हारा जो इमेज है वो बनना चाहिए मिरर पर, बनती है क्या? क्यों? तुम बेटा सेल्फ ल्यूमिनस तो नहीं हो कि तुम्हारे पास खुद की अपनी रोशनी है, कि रोशनी निकल रही है, भले ही बल्ब ऑन है या ना ऑन है, हमारी खुद की रोशनी निकल रही है, मिरर के ऊपर जाकर के गिर रही है, रिफ्लेक्शन हो रहा है, रिफ्लेक्टेड रेज आंख तक आ रही है, तो हमको हमारी इमेज बनती हुई दिख रही है। ऐसा होता है क्या? नहीं।
हम नॉन ल्यूमिनस है बेटा, हमारे अंदर खुद की कोई light नहीं होती है, तो इसीलिए light का एक सोर्स यू नो हम ऑन करते हैं तो light रेज आती हैं, बॉडी के ऊपर आकर के गिरती हैं। बॉडी से क्या होगा, Reflection होगा, है ना। मान लो कि ये light रे आई है और तुम्हारे हाथ के ऊपर आकर के गिरी है, Reflection होगा। रिफ्लेक्टेड रे कहाँ जाएगी बेटा, रिफ्लेक्टेड रे जाएगी कहाँ, मिरर के ऊपर। सरफेस बहुत ही स्मूथ और पॉलिश्ड है, तो यहाँ पे क्या होगा, दोबारा Reflection होगा। और अब ये रिफ्लेक्टेड रे कहाँ जाएगी, अब ये रिफ्लेक्टेड रे जाएगी तुम्हारी आंखों में। तो तुम्हारी आंखें क्या करेंगी, तुम्हारी, भाई तुम्हारी आंखों तक क्या हुआ है, तुम्हारी आंखों तक तुम्हारे हाथ की निकलने वाली रिफ्लेक्टेड रेस पहुंची ना। तुम तो, तुम ये सोच, सोचो ना कि तुम्हारी आंखों तक अल्टीमेटली जो light रेस पहुंच रही है बेटा, ठीक है, तुम्हारी आंखों तक अल्टीमेटली जो light रेस पहुंच रही है वो आ कहां से रही है, तुम्हारी बॉडी से ही तो आ रही है ना भाई। मिरर के ऊपर जो भी light रेस आ रही है वो कहाँ से आ रही है, तुम्हारी बॉडी से ही तो निकल करके आ रही है ना। वो अलग बात है कि तुम्हारी बॉडी के पास कहाँ से आई, बल्ब से आई, लेकिन एटलीस्ट मिरर के पास जो light रेज आ रही है वो तो तुम्हारी बॉडी से ही आ रही है। तुम्हारे आंखों के अंदर जो light रेज आ रही है वो कहाँ से आ रही है, मिरर से आ रही है। तो इसका मतलब क्या कि हमारी आंखें क्या करेंगी, मिरर के ऊपर अपनी इमेज, यानी कि खुद की अपनी इमेज जो है बना लेंगी। तो इसलिए हमको अपना चेहरा, अपनी बॉडी दिखेगी मिरर के ऊपर कि light रेज यहाँ से आई, बॉडी से टकराई, मिरर के ऊपर गई, दोबारा Reflection हुआ और वो रिफ्लेक्टेड रेज कहाँ पहुंची, हमारी आंखों तक। तो हमको हमारी पूरी इमेज दिखेगी मिरर के ऊपर, ठीक है। अब सवाल ये है कि मैम अगर वो दीवार हो, मान लो कि ये तो अपना ये था, मतलब प्लेन मिरर था, मैम अगर तो दीवार हो, है, अगर तो दीवार हो, ये दीवार हो, और अगर हम इसके सामने जाकर के खड़े हो जाएं तो हमें तो कोई शक्ल नहीं दिखती अपनी। वाई? क्योंकि बेटा यहां पर जो Reflection हुआ है ना मिरर के लेवल पर, ये हुआ है स्मूथ Reflection, Regular Reflection भी आप इसको बोल सकते हो। और यहां पर होगा Diffuse Reflection. Diffuse Reflection का मतलब क्या होता है, देखो ये बल्ब है, light रेज यहां से आई, तुम्हारे ऊपर आकर के गिरी, ठीक है ना, light रेज यहां से आई, तुम्हारे ऊपर आकर के गिरी, Reflection हुआ, रिफ्लेक्टेड रेज कहाँ गई, रिफ्लेक्टेड रेज गई दीवार के ऊपर, ठीक है, ये देखो रिफ्लेक्टेड रेज कहाँ गई बेटा, दीवार के ऊपर गई। अब दीवार के ऊपर दोबारा से Reflection होगा, जैसे कि मिरर पर हुआ था ना Reflection, वैसे ही दीवार पर, ऐसे नहीं कि दीवार पर Reflection नहीं होगा, ऑफ कोर्स होगा बेटा, दीवार के ऊपर भी Reflection होगा, लेकिन यहां पर Reflection जो होगा ना वो होगा Diffuse टाइप का। और Diffuse Reflection के कारण होगा ये कि जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी ना बेटा, वो किसी भी डायरेक्शन में निकल लेंगी। मैंने क्या बोला कि कोई ऑब्जेक्ट तुमको तभी नजर आता है जब उससे निकलने वाली light रेज तुम्हारी आंखों तक पहुंचे। दर्पण में तुम्हें तुम्हारा मुंह क्यों दिख रहा था मिरर पर? क्योंकि तुम्हारी बॉडी से निकलने वाली light रेज तुम्हारी आंखों तक पहुंच रही थी। कैसे पहुंच रही थी? मिरर के थ्रू रिफ्लेक्ट होकर के, कि light से light रेज आई, मतलब सॉरी light बल्ब जो यहाँ पर था उससे light रेज आई, तुम्हारी बॉडी के ऊपर पड़ी, रिफ्लेक्शन हुआ, रिफ्लेक्टेड रेज कहाँ गई? मिरर के ऊपर गई, सरफेस से फिर से रिफ्लेक्शन हुआ और फिर वो रिफ्लेक्टेड रेज अल्टीमेटली तुम्हारी आंखों तक आ गई, तो तुम्हें अपनी शक्ल दिखने लगी। यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर यहाँ तक तो सब ठीक था, लेकिन वॉल के लेवल पर जो दूसरे बार रिफ्लेक्शन हुआ ना बेटा, गड़बड़ वहां हो गई। ऐसा नहीं कि वॉल के ऊपर रिफ्लेक्शन नहीं हुआ, हुआ, हमारी बॉडी से निकलने वाली light रेज पहुंची दीवार के ऊपर और दीवार के ऊपर भी रिफ्लेक्शन हुआ, लेकिन ऐसा रिफ्लेक्शन हुआ कि जो रिफ्लेक्टेड रेज है ना बेटा, वो अलग ही डायरेक्शन में निकल गई। ये देखो ना, एक यहाँ चली गई, एक यहाँ चली गई। मतलब कि हम खड़े थे अपना मुंह देखने के लिए दीवार पर, दीवार पर रिफ्लेक्शन भी हुआ, लेकिन रिफ्लेक्टेड रेज एक वहां चली गई, एक वहां चली गई, एक वहां चली गई, मतलब रिफ्लेक्टेड रेज बेटा हमारी आंखों तक पहुंची नहीं। तो अगर हमारी बॉडी से ही निकलने वाली रिफ्लेक्टेड रेज हमारी आंखों तक नहीं पहुंचेंगी बेटा, तो क्या हमें अपनी इमेज नजर आएगी दीवार पर? नहीं। तो इसे हम बोलते हैं Diffuse Reflection. अब आप बोलोगे कि चलो मैम समझ में आ गया कि दीवार पर ऐसा रिफ्लेक्शन हुआ कि रिफ्लेक्टेड रेज यहाँ वहां निकल ली, आंखों तक नहीं पहुंची, पर इसका रीजन क्या है? रीजन है बेटा दीवार का सरफेस। दीवार का सरफेस बेटा कैसा है? कतई रफ है, कतई रफ है। आप बोलोगे कि मैम नहीं मैम, हमारे जो कमरे की जो दीवार है वो तो बड़ी स्मूथ है। बेटा वो कितनी भी स्मूथ क्यों ना हो, माइक्रोस्कोपिक लेवल पर देखोगे ना तो तुमको पता चलेगा कि उस स्मूथ दीवार का भी जो सरफेस है ना वो बहुत रफ है। तो इस रफ सरफेस के ऊपर जब रिफ्लेक्शन होता है ना बेटा, तो रिफ्लेक्टेड रेज, वैसे नॉर्मल या स्मूथ रिफ्लेक्शन में क्या होता है, रिफ्लेक्टेड रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन जो है एक दूसरे के देखो ऐसे पैरेलल हो जाती हैं। ये देखो, या अगर सरफेस स्मूथ है रिफ्लेक्शन का, रिफ्लेक्टिंग सरफेस यदि स्मूथ है ना बेटा, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी ना, ये देखो, ये दिख रही है आपको रिफ्लेक्टेड रेज कितनी सुंदर दिख रही है, बिल्कुल बाकायदा पैरेलल है एक दूसरे के। और ये सारी की सारी बेटा पैरेलल रिफ्लेक्टेड रेज जो है आंखों तक पहुंचेंगी तो हमको यहाँ पर जो भी है ऑब्जेक्ट दिखने लग जाएगा। लेकिन इर्रेगुलर या Diffuse Reflection में क्या होता है कि सरफेस बहुत रफ होता है, जिसके कारण आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रिफ्लेक्टेड रेज होती है ना बेटा, वो पैरेलल नहीं हो पाती। और आप देख सकते हो यहाँ पर देखो सरफेस कितना रफ है, जिसके चलते जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो देखो पैरेलल नहीं है, इनफैक्ट किसी भी डायरेक्शन में निकल रही है, यहाँ जा रही, यहाँ जा रही, वहां जा रही। अब हम यहाँ पे खड़े हुए हैं अपनी आंख लेकर के कि ये रिफ्लेक्टेड रेज हमारी आंखों तक पहुंचे, लेकिन ये पहुंची नहीं रही है, एक यहाँ जा रही है, एक यहाँ जा रही है, एक यहाँ निकल गई, एक यहाँ निकल गई, तो मतलब यहाँ पर जो भी ऑब्जेक्ट होगा ना बेटा वो हमको दिखेगा ही नहीं। तो ये पॉइंट तुम्हारे लिए समझना बहुत जरूरी है बेटा Diffuse Reflection का।
कि स्मूथ या रेगुलर Reflection में क्या होता है कि जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो बहुत स्मूथ होता है, इरेगुलरिटीज सरफेस पर ज़्यादा नहीं होती हैं, तो आफ्टर Reflection जो रिफ्लेक्टेड रेज होती हैं बेटा वो पैरेलल हो जाती हैं। But in case of irregular reflection या Diffuse Reflection, रिफ्लेक्टिंग सरफेस बहुत रफ होता है, तो आफ्टर Reflection जो रिफ्लेक्टेड रेज होती है ना वो पैरेलल नहीं बन पाती और रैंडमली किसी भी डायरेक्शन में निकल जाती हैं। और रैंडमली किसी भी डायरेक्शन में निकल जाने से क्या होता है ना, जितनी light रेज हमारी आँखों तक पहुंचनी चाहिए ऑब्जेक्ट को देखने के लिए उतनी पहुँच नहीं पाती है, तो हमें वो ऑब्जेक्ट दिखता नहीं है। तो दीवार पर सर्कल ना दिखने का रीज़न क्या समझ में आया कि इसका सरफेस बहुत रफ है, Diffuse Reflection हुआ, इरेगुलर Reflection हुआ, आफ्टर Reflection जो रिफ्लेक्टेड रेज थी वो पैरेलल नहीं हो पाई, रैंडमली किसी भी डायरेक्शन में बेटा ऐसे निकल गई, किसी भी डायरेक्शन में देखो ऐसे करके ऐसे निकल गई। तो जितनी आँखों तक light रेज पहुंचनी चाहिए उतनी पहुँची नहीं, तो हमको अपनी शक्ल दिखी नहीं। बेड का सरफेस भी ऐसी बहुत रफ सा होता है, ठीक है, मैट्रेस का मतलब जो गद्दा होता है उसका भी रफ ही होता है, टेबल का भी रफ होता है, किताब का भी रफ होता है। थैंक्स टू Diffuse Reflection आपको लगेगा कि मैम ये तो बहुत ही बुरा Reflection है कि जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो पैरेलल नहीं हो पा रही है। बेटा आप धन्य मनाओ इसका Diffuse Reflection का, वरना तो पता है क्या होता, तुम जैसे ही कमरे में घुसते या कमरा क्या, तुम जहां भी जाते हर जगह तुम्हें अपना ही Reflection दिखता, तुम्हें हर जगह अपना ही मुंह दिखता। कि गए हैं किचन में खाना लेने के लिए तो चम्मच में, कटोरी में, प्लेट में, किचन के प्लेटफॉर्म में, प्लेटफॉर्म पर रखा जो आ, वो है बर्तन है उसमें, कम अलमारी में, हर जगह तुमको अपना मुंह दिखता, खाने में भी अपना मुंह दिखता। अच्छा ही हुआ Diffuse Reflection होता है, ठीक है। तो when light is incident on a smooth surface, it is reflected in the first medium in one direction. The reflected rays will also be parallel. This reflection is on a smooth surface is called regular reflection, है ना, कि reflected rays जो होती है ना वो वापस से उसी मीडियम में आ जाती है लेकिन एक ही डायरेक्शन में, है ना। देखो ना ये सारी की सारी क्या है, रिफ्लेक्टेड रेज पैरेलल है और सब की सब क्या जा रही है, एक ही डायरेक्शन में जा रही है। बट इस इन केस ऑफ इरेगुलर या Diffuse Reflection ऐसा नहीं होता, रैंडमली उठा करके किसी भी डायरेक्शन में क्या होता है, रिफ्लेक्टेड रे निकल जाती हैं और पैरेलल भी नहीं होती हैं। So when light is incident on a rough surface it is reflected in many directions, this is called Diffuse Reflection. ठीक, चलो सवाल हो गए, Types of Reflection हो गए। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और बचता है बेटा मीडियम का, ठीक है। देखो तीन तरह के मीडियम होते हैं, ट्रांसपेरेंट, ओपेक एंड ट्रांसलूसेंट। बताती हूँ मैं क्या मतलब है इसका। देखो मेरे पास तीनों मीडियम है, अरे रुको, ये देखो, ये है ट्रांसपेरेंट, ये है ओपेक मीडियम। ये ट्रांसलूसेंट बनने की कोशिश कर रहा था पर उतना बन नहीं पाया, ठीक है, बात को समझना। ये है ट्रांसपेरेंट मीडियम, ये है ट्रांसलूसेंट मीडियम और ये है ओपेक मीडियम। ट्रांसपेरेंट मीडियम का मतलब क्या है कि तुम्हें आर पार उस मीडियम की नज़र आएगा। जैसे कि इस बॉटल को मैं ऐसे सामने रख लूँ तो इसके थ्रू, इस बॉटल के थ्रू यदि सामने रखा हुआ जो कंप्यूटर है, अगर मैं उसको देखना चाहूँगी तो मुझे वो दिख जाएगा, है ना। ऐसा नहीं कि मैं रखी हुई है बॉटल लेकिन मैं उसे फिर भी साइड से देख रही हूँ, साइड से नहीं देखना है बेटा। रुको, ये बॉटल है, इसके एक तरफ मैं हूँ और इसके दूसरे तरफ क्या है, इसके दूसरे तरफ वो कंप्यूटर रखा हुआ है, तुम्हें नहीं दिखेगा लेकिन मुझे दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरफ मैं हूँ और दूसरी तरफ क्या है, कंप्यूटर है। तो अगर इस बॉटल को बीच में रख करके अगर इसके थ्रू मैं उस सिस्टम को देखना चाहूँ, उस कंप्यूटर को देखना चाहूँ तो मुझे वो दिख जाएगा, ठीक है। ट्रांसपेरेंट मीडियम। ट्रांसलूसेंट क्या होता है कि मतलब दिखेगा, ऐसा नहीं कि आर पार दिखेगा नहीं, लेकिन उतना क्लियर नहीं दिखेगा जितना कि दिखना चाहिए। ओपेक में क्या होगा, अगर इस ओपेक मीडियम, अगर इस ग्लास के थ्रू मैं उस कंप्यूटर को देखना चाहूँ बेटा तो मुझे दिखने नहीं वाला। आई बात समझ? तो ये फर्क होता है ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट और ओपेक मीडियम में, कि ट्रांसपेरेंट जो मीडियम होता है उसके थ्रू आर पार दिख दिख सकता है, ट्रांसलूसेंट के थ्रू थोड़ा बहुत दिखेगा और मतलब क्लियर नहीं दिखेगा, ब्लर्ड इमेज रहेगी, और ओपेक मीडियम के थ्रू बेटा हम आर पार देख ही नहीं सकते हैं। पर इसका रीज़न क्या है? आप बोलोगे कि मैम ऐसा क्यों कि ट्रांसपेरेंट मीडियम के थ्रू हम आर पार देख पाते हैं, ट्रांसलूसेंट के थ्रू उतना क्लियरली नहीं देख पाते, लेकिन ओपेक के थ्रू तो हम देख ही नहीं पाते, इसका रीज़न क्या है? तो बेटा इसका रीज़न छुपा हुआ है light के रिफ्लेक्शन, light के अब्जॉर्प्शन और light के ट्रांसमिशन के अंदर। अब आप बोलोगे कि मैम क्या मतलब हुआ इसका, रुको समझाती हूँ। जैसे कि मान लो कि मेरे पास ये क्या है, ट्रांसपेरेंट मीडियम है। ट्रांस देखो आ, आपने कभी, आप जैसे अगर मॉल वगैरह अगर आप कभी जाते हो, है ना, तो मॉल में क्या होता है, ऐसे बड़े बड़े कांच के गेट लगे होते हैं। अगर तो वो गेट वो सेंसर वाला है तो जैसे ही आप उसके पास आओगे वो खुल जाएगा, है ना, तो आप टकराओगे नहीं। मान लो कि एक ऐसा कांच का गेट लगा हुआ है जो सेंसर से खुलता नहीं है, आपको उसको पुल या पुश करना होता है। कभी कभी क्या होता है कि हम जाते हैं मार्केट, इतने बातों में बिजी रहते हैं कि हम देख ही नहीं पाते कि भाई ये गेट है या क्या है, और हम क्या करते हैं ठप्प से जाके घुस जाते हैं उसके अंदर, और फिर क्या होता है माथा फूटता है। मतलब वो कांच का दरवाज़ा लगा होता है और हम ये नहीं देख पाते हैं कि ये दरवाज़ा है, क्योंकि वो इतना ट्रांसपेरेंट होता है दरवाज़ा कि उसके आर पार हमको दिख रहा होता है, हमको दिख रहा होता है कि जो दुकानदार अंदर बैठ करके जो है ना बिरयानी खा रहा है।
तो वो इतना ट्रांसपेरेंट होता है, हमको उसके आर पार दिखता है। तो हम कभी कभी इतने बातों में रहते हैं कि जाते हैं और जाके भिड़ जाते हैं दरवाजे से। क्यों? इतना आर पार दिखता होता है, इतना ट्रांसपेरेंट वो गेट लगा होता है। होता कि नहीं होता? तो सवाल ये है कि मान लो यहाँ पर वो ट्रांसपेरेंट कांच का दरवाज़ा लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर मैं खड़ी हुई हूँ और दरवाजे के उस तरफ क्या है, वो दुकानदार है। दरवाजे के उस तरफ क्या है, वो दुकानदार है जो बैठ करके बिरयानी खा रहा है। मैं यहाँ, दुकानदार वहाँ, और हमारे बीच में कांच का वो दरवाज़ा। कांच के दरवाजे के थ्रू मुझे वो दुकानदार कैसे दिखेगा? क्योंकि दुकानदार की तरफ से आने वाली जो light रेज है बेटा, वो उस कांच के दरवाजे को क्रॉस करके मेरी आंखों तक आ रही हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट हमें तभी दिखता है ना जब उससे निकलने वाली light रेज हमारी आंखों तक पहुंचे। तो दुकानदार क्यों दिख रहा है, उसकी बिरयानी पे मेरी नज़र क्यों पड़ी? क्योंकि बिरयानी, दुकानदार, उनसे निकलने वाली light रेज मेरी आंखों तक पहुंच रही हैं। कैसे पहुंच रही हैं? तो हमारे बीच में जो कांच का दरवाज़ा लगा है ना बेटा, वो एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है। ट्रांसपेरेंट मीडियम light रेज को अपने थ्रू क्रॉस होने देता है। ट्रांसपेरेंट मीडियम बोलता है कि light रेज निकल जाओ, हमारे अंदर से बाहर निकल जाओ, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो light रेज वहां से आई, बीच में वो था ट्रांसपेरेंट मीडियम, बोले तो आ, क्या बोलते हैं, कांच का दरवाज़ा था। कांच के दरवाजे में light रेज घुसी, घुसने के बाद बाहर निकली और कहाँ आ गई, मेरे आंखों के अंदर आ गई। तो मुझे कांच के थ्रू दुकानदार और उसकी बिरयानी दिख गए। ठीक है, अब इसका थोड़ा सा एक एडवांस लेवल अपन पढ़ते हैं। अब मान लो कि मैं किसी दूसरे शॉप पर गई हूँ जिसमें कि वही कांच का गेट लगा हुआ है, लेकिन कांच का गेट थोड़ा सा ऐसे मिल्की वाइट टाइप का है। मिल्की वाइट समझते हो, दूध जैसा सफ़ेद है, मतलब एकदम ट्रांसपेरेंट नहीं है ना, एकदम लकड़ी के दरवाजे जैसा है, बीच का है। मतलब मुझे कुछ दिख रहा है, कुछ नहीं दिख रहा। मतलब मैं ये देख पा रही हूँ कि हाँ कांच के गेट के उस तरफ दुकानदार है, पर वो एग्जैक्टली क्या खा रहा है वो मुझे दिख नहीं पा रहा, मतलब ब्लर्ड इमेज मुझे दिख रही है। क्यों? क्योंकि दुकानदार और मेरे बीच में अब जो दरवाज़ा है बेटा, वो एक ट्रांसलूसेंट मीडियम बन गया है। हैं? वो क्या बन गया है अब? एक ट्रांसलूसेंट मीडियम बन गया है। ऐसा क्या हुआ कि ये ट्रांसलूसेंट मीडियम बन गया? ये ट्रांसलूसेंट मीडियम करता क्या है कि दुकानदार से जो light रेज आ रही हैं उसको ये जो ट्रांसलूसेंट मीडियम है, दुकानदार से जो light रेज आ रही है ना बेटा, तो जो ट्रांसलूसेंट मीडियम है वो बोलता है कि ठीक है, ये जो light रेज आ रही हैं वो थोड़ी बहुत जो है निकल सकती हैं हमारे थ्रू, लेकिन बाकी जो light रेज है ना वो वापस चली जाए, मतलब वो रिफ्लेक्ट हो जाए। समझे?
ट्रांसपेरेंट मीडियम ने क्या करा था, light रेज को अपने थ्रू कंप्लीटली पास होने दिया था, ट्रांसमिट होने दिया था। लेकिन ट्रांसलूसेंट मीडियम क्या बोलता है, ट्रांसलूसेंट मीडियम बोलता है कि नहीं नहीं, कुछ light रेज तो हमारे थ्रू निकल सकती हैं, लेकिन जो बाकी light रेज होंगी ना, या तो वो अब्जॉर्ब हो जाएँगी, है ना, मतलब कुछ light रेज हमारे थ्रू, कुछ light रेज हमारे थ्रू निकल सकती हैं, जो बाकी light रेज हैं उसमें से कुछ light रेज अब्जॉर्ब हो जाएँगी और बाकी की रीएमिट हो जाएँगी, मतलब कि रिफ्लेक्ट हो जाएँगी। तो जो थोड़ी बहुत light रेज बेटा दुकानदार की ट्रांसलूसेंट मीडियम के थ्रू ट्रांसमिट होकर के मेरी आँखों तक पहुँच रही थी, उससे मुझे ये समझ में आया कि हाँ यार, गेट के उस तरफ कोई बैठा तो है, कुछ खा तो रहा है, पर वो क्या खा रहा है वो मुझे इतनी क्लियर इमेज नहीं दिखती, क्योंकि ऐसा नहीं कि light रेज आ नहीं रही हैं, आ तो रही हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं आ पा रही हैं, इसके चक्कर में मुझे वो दुकानदार और उसका खाना एग्जैक्टली क्या है वो मुझे क्लियरली नहीं दिख रहा है। फिर आता है ओपेक मीडियम। ओपेक मीडियम तो बोलता है कि तुम्हें ऐसी की तैसी, हमारे थ्रू कोई भी नहीं निकलेगा, कोई भी light रे नहीं निकलेगी। मान लो कि अब दुकानदार और मेरे बीच में लकड़ी का दरवाजा है बेटा, लकड़ी का दरवाजा है, तो जो भी दुकानदार से light रेज आ रही होंगी वो लकड़ी का दरवाजा बोलेगा कि खबरदार जो मुझे क्रॉस किया है, तो एक भी light रे जो है ना नहीं जाएगी मेरे थ्रू, ट्रांसमिट नहीं होंगी, या तो अब्जॉर्ब हो जाएँगी या रिफ्लेक्ट हो जाएँगी, वो भी कौन सा डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन हो जाएगा, तो मुझे दुकानदार दिखेगा ही नहीं। भाई light रेज दुकानदार की मेरे पास आई नहीं रही है ना, मुझ तक आई नहीं रही, क्योंकि बीच में क्या लकड़ी का दरवाजा है जो कि क्या है ओपेक मीडियम है, जिसके आर पार मैं देख नहीं सकती हूँ, तो मुझे दुकानदार दिखेगा ही नहीं। ठीक है, ये देखो, ये है एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है ना, ये जो सिंपल सा जो ग्लास है बेटा, ये एक ट्रांसपेरेंट मीडियम का काम कर रहा है। यहाँ से जो बल्ब, मतलब जो क्या बोलते हैं उसको, टॉर्च से जो light रेज यहाँ पर जो फेंकी जा रही हैं, टॉर्च से जो light रेज यहाँ पर डाली जा रही हैं, वो देखो यहाँ पर आपको इसके दूसरे एंड पर दिख रही हैं। मतलब कि आप ये बोल सकते हो कि आर पार light रेज निकल रही है ट्रांसपेरेंट मीडियम से। ये है ट्रांसलूसेंट मीडियम कि थोड़ी बहुत light रेज क्रॉस कर जाएँगी, बाकी या तो अब्जॉर्ब हो जाएँगी या रिफ्लेक्ट हो जाएँगी, तो इसलिए यहाँ पर आपको जो रोशनी है वो थोड़ी सी कम दिखेगी। ये तो बेटा बिल्कुल ही ओपेक मीडियम है, ये तो बोल रहा है कि खबरदार जो मुझे किसी light रे ने क्रॉस करा है तो सब भाग जाओ यहाँ से, या तो रिफ्लेक्ट हो जाओ या अब्जॉर्ब हो जाओ। ठीक है, तो ये तीन तरह के मीडियम मुझे लगता है बेटा आपको समझ में आ गए होंगे। A medium is a substance through which the light propagates और ट्राइज टू डू सो। तीन टाइप के होते हैं, ट्रांसपेरेंट जिसमें कि light प्रोपोगेट कर, कर जाती है easily, air, water, glass etcetera. Translucent is a medium which through which light propagates partially, की थोड़ी बहुत light निकल जाएगी मीडियम के थ्रू, है ना, जैसे कि ये ट्रांसपेरेंट मीडियम है तो इसके थ्रू light रेज निकल जाएँगी, ये ट्रांसलूसेंट है, ये ट्रांसलूसेंट है तो थोड़ी बहुत light रेज क्या होगा बेटा, इसके थ्रू निकल जाएगी, बाकी या तो रिफ्लेक्ट हो जाएंगी या फिर अब्जॉर्ब भी हो जाएंगी। और फिर आता है ओपेक। ओपेक तो पूछो ही नहीं, कतई स्ट्रिक्ट आदमी है, वो बोलता है कि light रेज मुझको क्रॉस कर ही नहीं सकती हैं। तो यहाँ पर देखो ट्रांसलूसेंट में थोड़ी बहुत light रेज निकल रही हैं, बाहर जा रही हैं, मतलब ट्रांसमिट हो रही हैं। यहाँ पर कुछ रिफ्लेक्ट भी हो रही हैं, कुछ अब्जॉर्ब भी हो रही हैं, जैसे कि पेपर, ग्राउंड, ग्लास एक्सेट्रा। फिर उसके बाद में ओपेक। ओपेक तो बेटा ऐसा है कि light रेज को अपने थ्रू जाने ही नहीं देता, वो बोलता है कि रिफ्लेक्ट हो जाओ या अब्जॉर्ब हो जाओ, लेकिन हमारे थ्रू तुम्हें जाने नहीं देंगे, जैसे कि लकड़ी, मेटल, ये सब। ठीक है, आई बात समझ में कि नहीं आई? So that's all for today guys. अब क्या जान लोगे क्या बच्चे की? आज बहुत सारा पढ़ा दिया है, मतलब पढ़ाया तो तुमको थोड़ा ही है, बस थोड़ा सा डिटेल में जाकर के पढ़ा दिया है। मैं तुमको बताऊं, बहुत सारे बच्चे वीडियो में मुझसे पूछते हैं, मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, रिप्लाई नहीं देती हूँ, लेकिन पढ़ती मैं ज़रूर हूँ कि मैम आप इतना डिटेल में क्यों पढ़ाते हो। मैं बहुत ही जल्दी एक वो करने वाली हूँ जिसमें कि आपके जो सीनियर्स हैं, तुम काहे चिपक गई, जो आपके सीनियर्स हैं उनके साथ मैं आपको एक गूगल मीट करती हुई दिखूंगी और उनका जो एक्सपीरियंस रहा है मेरे साथ वो मैं आपसे शेयर करूंगी। जो भी बच्चा स्टार्टिंग में मुझसे पढ़ना शुरू करता है उसका कंसर्न यही रहता है कि मैम इतना डिटेल में क्यों पढ़ाते हो, लेकिन यही चीज़ उस, उनको रियलाइज़ होती है जब वो जाते हैं इलेवेंथ में। इलेवेंथ में जाके स्पेशली वही बच्चे मुझसे थैंक यू बोलते हैं कि मैम अच्छा हुआ आपने डिटेल में पढ़ा दिया, तो इलेवेंथ के जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो हमको उनके बेसिक्स क्लियर हैं। बेटा इलेवेंथ का जो सिलेबस है ना वो बहुत वास्ट होता है। तुम्हें क्या लगता है, तुम अगर जाओगे इलेवेंथ ट्वेल्थ में, तुम ये चैप्टर्स एक बार फिर से पढ़ोगे तो तुमको इतना डिटेल में समझाया जाएगा क्या? नहीं, वहाँ पर तो सिर्फ नाम लेकर के आगे बढ़ के एडवांस लेवल पढ़ाया जाएगा। तो पढ़ाया तो आज एक छोटा सा टॉपिक है, लेकिन फंडे तुमको मैंने बहुत सारे बताए हैं। तो आई होप आपने एंजॉय किया होगा। अब अपन मिलते हैं अपने अगले सेशन में। अगले सेशन में हम प्लेन मिरर की बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccess Pathshala. Bye bye, have a great day.